हेलो एवरीवन, आज मैं लेकर आया हूँ third session trading in the zone elementary का, जिसमें हम Demand Supply के बारे में ही पढ़ेंगे, बट थोड़ा और एडवांस लेवल कि हमें Demand Supply आइडेंटिफाई कैसे करने हैं, कौन-कौन से एलिमेंट होते हैं जो Demand Supply को बनाते हैं, उसके फॉर्मेशन में क्या-क्या चीज़ें हमें देखनी होती हैं, और फिर सीखेंगे उनको आइडेंटिफाई करना कि हमने किसी भी टाइम फ्रेम का chart ओपन किया, उस chart पर क्या-क्या हमारा प्रोसेस होना चाहिए, कौन-कौन से स्टेप्स होने चाहिए Demand और Supply को फाइंड आउट करने के लिए। ये थर्ड सेशन का टॉपिक रहेगा। बट मेक श्योर कि थर्ड सेशन देखने से पहले आप पहले की classes first class and second class देख चुके होंगे, क्योंकि तभी आपको ये थर्ड सेशन समझ में आएगा। I know कुछ लोगों के लिए ये चीज़ नई होगी, बिल्कुल नया फील्ड है या फिर नई थ्योरी है, तो समझने में थोड़ा टाइम लग सकता है, बट आप इन वीडियोस को जितना देखेंगे उतना ही अच्छा रहेगा, उतनी ही चीज़ें आपको समझ आएंगी। क्योंकि जब भी हम कोई नया काम करते हैं उसको समझने में प्रॉब्लम तो होती है, ये सभी के साथ होता है, आप अकेले के साथ नहीं हो रहा होगा, सभी के साथ ऐसा होता है कि कोई भी चीज़ जो नई है उसको समझने में थोड़ा टाइम लगता है। बट कोशिश कीजिए, रिकॉर्डिंग को बार-बार देखिए, आपको समझ में सब कुछ आ जाएगा। तो पूरी डेडिकेशन के साथ, कंसंट्रेशन के साथ थर्ड सेशन को देखिए, फिर उसके बाद आपको समझ आएगा कि किस तरह से प्रैक्टिस करनी है, किस तरह से चार्ट्स में हम Demand and Supply को आइडेंटिफाई करते हैं। So guys, let's get started.
Good evening everyone. Can you please confirm my voice is loud and clear? Okay, thank you so much for your confirmation. So hope you all are doing good and had a nice day. सबसे पहले सभी लोग अपनी चैट सेटिंग को चेंज कर लें एंड प्लीज इसे ऑल पैनलिस्ट एंड अटेंडीज कर लें। ओके, ग्रुप चैट जो है अभी जस्ट क्लास के बाद में इनेबल हो जाएंगी। क्लास जैसे ही खत्म होगी मेंटर्स भी ऐड कर दिए जाएंगे, बिकॉज आज क्लास के एंड में मैं आपको होमवर्क देने वाला हूँ जो कि आपको मेंटर को सेंड करना है। कुछ एक रूल्स रहेंगे होमवर्क सेंड करने के, वो मैं अभी बता दूंगा जैसे ही मैं होमवर्क दूंगा तब, मतलब क्लास के एंड में मैं आपको रूल बता दूंगा कि आपको होमवर्क कैसे सेंड करना है। कल हम नॉर्मल कुछ जोन की स्ट्रेंथ के बारे में पढ़ रहे थे, एक बार क्विकली रिवाइज कर लेते हैं कि बेसिकली कल क्या पढ़ा था, बिकॉज जो भी आज जो हम पढ़ने वाले हैं ताकि उसमें कोई भी कंफ्यूजन ना रहे।
कल हमने बेसिकली पढ़ा था कि कुछ इस टाइप से पैटर्न हो सकता है, जिसमें हो सकता है कि प्राइस जो है पहले डाउन आए। डाउन आने का मतलब ऑलवेज ये होता है कि वहां पे सेलर जो है वो बायर के कंपेरेटिवली ज्यादा है। उसके बाद में हो सकता है कि एक बेस कैंडल बने। बेस कैंडल बनने का मतलब ये है कि यहाँ पे बायर आ चुके हैं कंपटीशन देने के लिए सेलर को, और अब एक बायर और सेलर की फाइट चल रही है। उस फाइट के बाद में कुछ भी हो सकता है, हो सकता है कि प्राइस अप जाए और हो सकता है कि प्राइस डाउन जाए। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि प्राइस जो है बेस कैंडल के बाद में अप गई है। दैट मीन्स इस फाइट का रिजल्ट ये निकला है कि number of buyer are greater than number of seller, और हम कह सकते हैं कि बायर जो है वो यहाँ पे विन विन सिचुएशन में है। हम ये भी कह सकते हैं कि अगर प्राइस अप गई है तो डेफिनेटली यहाँ पे अभी भी बाइंग के पेंडिंग ऑर्डर हैं। ये पेंडिंग ऑर्डर कितने होंगे वो डिपेंड करेगा इस कैंडल की लेंथ पे। जो ग्रीन कैंडल है इस कैंडल की लेंथ पे डिपेंड करेगा कि ये पेंडिंग ऑर्डर वाकई में पोटेंशियल वाले हैं या फिर नॉर्मल पेंडिंग ऑर्डर है। मतलब बेस कैंडल के बाद में जो भी ग्रीन कैंडल बनेगी उसकी लेंथ ही डिसाइड करेगी कि वो एरिया कितना पावरफुल है, उस एरिया में कितने पेंडिंग ऑर्डर्स हैं। बिकॉज इस कैंडल का ओपनिंग और क्लोजिंग, ओपनिंग और क्लोजिंग का जो डिफरेंस है वही बताएगा कि बेसिकली ये कैंडल कितनी पावरफुल है, कितनी एक्सप्लोजिव है। अगर इन दोनों पिक्चर की मैं बात करूं तो इनमें डिफरेंस यही है कि फर्स्ट और सेकंड कैंडल तो दोनों में सेम है, बट जो ग्रीन कैंडल है वो सेकंड केस में एक्सप्लोजिव है। अगर इसको एक नंबर से हम समझे तो हम ऐसे भी समझ सकते हैं, लेट्स सपोज अगर ये कैंडल ग्रीन कैंडल का ओपन ऑलवेज लोअर बॉडी होता है, अगर ये हंड्रेड रुपीज पे ओपन हुई है तो हो सकता है कि ये क्लोज हुई हो हंड्रेड एंड ट्वेंटी पे। अगर इस केस की बात करें सब चीजें सेम है, लेकिन अगर ये हंड्रेड रुपीज पे ओपन हुई है तो हो सकता है कि ये हंड्रेड एंड थर्टी पे क्लोज हुई है। और अगर इस केस की बात करें तो अगर ये हंड्रेड पे ओपन हुई है तो इन दोनों कैंडल का क्लोज, मतलब आफ्टर दिस कैंडल जो सेकेंड ग्रीन कैंडल है उसका क्लोज हो सकता है कि हंड्रेड एंड फोर्टी हो। दैट मीन्स ओपनिंग और क्लोजिंग का कंबाइंड डिफरेंस है फोर्टी रुपीज, यहाँ पे डिफरेंस है थर्टी रुपीज, यहाँ पे डिफरेंस है ट्वेंटी रुपीज। मैंने आपको बताया कि प्राइस इतनी अप क्यों गई है, क्योंकि हो सकता है कि वहां पे डिमांड बहुत ज्यादा हो, सेलर वहां पे नहीं हो, कंटिन्यूसली डिमांड आएगी तो प्राइस अप ही जाती रहेगी। थर्ड केस में कंटिन्यूसली डिमांड है, उस वजह से प्राइस इतनी अप गई है। उसी वजह से हम थर्ड केस में कह सकते हैं कि यहाँ पे बेस एरिया के अंदर में बहुत सारे पेंडिंग ऑर्डर हैं। और जब भी इस टाइप की पिक्चर होती है तो हमें पता है कि वो पेंडिंग ऑर्डर इतने पोटेंशियल वाले हैं कि प्राइस में अगर कुछ सेलिंग प्रेशर आ भी रहा है तो भी वो सर्वाइव कर जाएगा। दैट मीन्स अगर प्राइस यहां से डाउन आती है तो इस एरिया को हिट करके वापस से रिएक्ट करनी चाहिए। इन सभी में रिएक्ट करनी चाहिए, बट इस थर्ड केस के अंदर में बेसिकली प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा होंगी।
और ये प्रोबेबिलिटी हमें क्यों चाहिए, मतलब कि क्यों ऐसा कि हम ऐसे ही एरिया को कंसिडर करें, इस एरिया को कंसिडर क्यों ना करें, और अगर इसको कंसिडर कर रहे हैं तो इसको कंसिडर क्यों ना करें। इसके पीछे बेसिकली प्रैक्टिकल रीजन यही है क्योंकि हर टाइम मार्केट हमारी तरह हमारे अकॉर्डिंगली बिहेव नहीं करेगा। कभी-कभी हो सकता है कि सेलिंग प्रेशर ज्यादा हो, तो उस सेलिंग प्रेशर के अंदर में भी हमारा कौन सा लेवल सर्वाइव करेगा, उसके लिए जरूरी है कि हमारा जो लेवल है, हमारा जो एरिया है, हमारे जो पेंडिंग ऑर्डर है वो वहां पे सफिशिएंट हो, हमारा जो एरिया है वो काफी पावरफुल हो, ताकि आसानी से ब्रीच ना हो। इसलिए ऑलवेज हम यही देखेंगे कि हमारे पास में ग्रीन कैंडल जो है, मतलब बेस कैंडल के बाद में ग्रीन कैंडल, वो काफी पावरफुल हो। यहाँ पे पावरफुल है, यहाँ पे पावरफुल है। अगर इस केस की हम बात करें तो सेम कंसेप्ट यहाँ पे है, बस यहाँ पे सेलिंग के पेंडिंग ऑर्डर है, यहाँ पे नॉर्मल सेलिंग है, यहाँ पे आप देख रहे हैं ये ड्रॉप बहुत ज्यादा एक्सप्लोजिव है। पहले प्राइस अप गई, that means buyer win win situation में थे, सेलर आते हैं बायर को कंपटीशन देने के लिए। हम कह सकते हैं कि नंबर ऑफ बायर जो है अब वो ऑलमोस्ट इक्वल है सेलर के, लेकिन यहाँ पे इस फाइट का रिजल्ट ये निकला कि सेलर ज्यादा हो गए और सेलर प्राइस को डाउन साइड में लेके आ गए। अगर प्राइस डाउन साइड में आई दैट मींस यहाँ पे पेंडिंग सेल ऑर्डर है। अगेन इसके लेंथ की बात करें तो रेड कैंडल की जितनी स्ट्रॉन्ग लेंथ है, रेड कैंडल जितनी ज्यादा एक्सप्लोजिव है, उतने ही ज्यादा पेंडिंग सेल ऑर्डर होंगे। और हम कह सकते हैं कि जैसे ही प्राइस अगर अप जाएगी तो इस एरिया को रिएक्ट करके वापस से डाउन आनी चाहिए। हो सकता है कि वो यहां से ही डाउन आ जाए इस एरिया को टच करके, और हो सकता है कि वो यहां से डाउन आए, हो सकता है कि वो यहां से डाउन आए, और हो सकता है कि वो बिल्कुल टॉप बॉटम से डाउन आए, इसके टॉप से डाउन आए। ये डिपेंड करेगा कि प्राइस जब अप जा रही है तो कितने बाइंग प्रेशर के साथ में जा रही है, और अगर बाइंग प्रेशर को ज्यादा ही हो गया तो हो सकता है कि प्राइस इसको भी ब्रीच कर दे। मतलब टोटल बाइंग सेलिंग का ही गेम है। हमें कुल मिला के एक ऐसा एरिया देखना है जिसके अंदर में हमारे पास में पोटेंशियल पेंडिंग ऑर्डर हो जो कि आसानी से ब्रीच ना हो। और हमें एक चीज तो यहाँ पे क्लियरली एंड प्रैक्टिकली समझ में आ रही है कि उस एरिया के अंदर में अगर एक स्टेप, एक अगर केस को हम कंसिडर करें तो फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट केस तो हमें मिल चुका है कि अगर बेस कैंडल के बाद में ग्रीन कैंडल जितनी ज्यादा पावरफुल है, जितनी ज्यादा एक्सप्लोजिव है, वो एरिया उतना ही स्ट्रोंग है। और अगर रेड कैंडल जितनी ज्यादा पावरफुल है तो वो सेलिंग के पेंडिंग ऑर्डर उतने ही ज्यादा वहां पे हैं। तो ये था basically strength of the zone जो कि कल हमने पढ़ा था। आज हम पढ़ने वाले हैं पैटर्न ऑफ द जोन। अब देखिए एक चीज तो यहाँ पे समझ में आ रही है कि बेसिकली यहाँ पे बेस कैंडल के बाद में प्राइस अप गई है और यहाँ पे बेस कैंडल के बाद में प्राइस डाउन गई। दैट मींस ये बाइंग एरिया है जिसे आज से हम बोलने वाले हैं डिमांड जोन। और अगर प्राइस यहाँ से डाउन आई है दैट मींस इसे हम बोलने वाले हैं सेलिंग एरिया, या फिर हम बोलेंगे इसे टेक्निकली सप्लाई जोन। तो बेसिकली ये सभी के सभी पैटर्न है डिमांड जोन के, और ये ऑल थ्री पैटर्न ये है सप्लाई जोन के। पैटर्न वाइज बिल्कुल सेम है, मतलब ये पैटर्न एक ही है, बस इसी पैटर्न के अंदर में जो हमारी ग्रीन कैंडल है उसकी लेंथ अलग-अलग है। तो बेसिकली इसे एक पैटर्न रीड करेंगे और एक पैटर्न इसे रीड करेंगे, मतलब ये पैटर्न है डिमांड जोन का और ये पैटर्न है सप्लाई जोन का। हाँ, हम ये कह सकते हैं डिमांड जोन का ये पैटर्न इसके कंपैरेटिवली थोड़ा अच्छा है, ये इससे भी अच्छा है, सेम विद सप्लाई जोन। अब देखिए सिंगल सिंगल पैटर्न तो ये हो गए, बट इसके अलावा भी पैटर्न होते हैं। तो हम एक काम करते हैं, पहले पैटर्न को ही डिस्कस करते हैं कि बेसिकली कौन-कौन से पैटर्न एक डिमांड जोन में और सप्लाई जोन में होते हैं। फर्स्ट पैटर्न में हमने क्या देखा कि प्राइस जो है पहले डाउन आई है, डाउन आने के बाद में इसने बेस कैंडल फॉर्म की। ये देखिए बेस कैंडल मल्टीपल भी हो सकती है, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। कहने का मतलब ये कि यहाँ पे एक बेस कैंडल फॉर्म हुई है और उस बेस कैंडल के फॉर्मेशन के बाद में प्राइस जो है वो अप गई है। ये अभी जो हमने लास्ट स्लाइड के अंदर में डिस्कस किया वही पैटर्न है, जिसमें प्राइस डाउन आना, डाउन आने के बाद में एक बायर सेलर की फाइट होना और उस फाइट का रिजल्ट ये निकलना कि बायर जो है वो विन विन सिचुएशन में प्राइस को अप लेके गए हैं। तो यहाँ पे पेंडिंग ऑर्डर है बाइंग के, अगर पेंडिंग ऑर्डर बाइंग के हैं दैट मीन्स ये एक डिमांड जोन है। मार्किंग कैसे होगी, जस्ट इसके बाद में हम वही सीखने वाले हैं, उससे पहले हम पैटर्न रीड कर रहे हैं। अब इस पैटर्न को हम बेसिकली रीड कैसे करेंगे, जो भी रेड कैंडल है इसको टेक्निकली आज से हम बोलने वाले हैं ड्रॉप। बेस कैंडल को ऑलवेज बेस कैंडल ही बोलेंगे। और देखिए ग्रीन कैंडल सिग्निफाइज कर रही है कि प्राइस के अंदर में एक बुलिश मोमेंटम है, मतलब प्राइस वहां से अप गई है, प्राइस में एक रैली है, दैट मीन्स इसे हम रीड करेंगे रैली। तो पैटर्न को कुछ इस टाइप से रीड किया जाएगा, drop base rally pattern. In short हम इस पैटर्न को रीड करेंगे, let me write down drop base rally DBR।
Red candle that means drop and base candle मतलब बेस कैंडल, और अगर ग्रीन कैंडल है that means rally. Yes, two red candle भी हो सकती है, टू ग्रीन कैंडल भी हो सकते हैं, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। फिर भी हम इसे ड्रॉप बेस रैली ही रीड करेंगे। अगर यहाँ पे मल्टीपल बेस है तो भी पैटर्न ड्रॉप बेस रैली रहेगा, ऐसा नहीं कि drop base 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 rally ऐसे रीड करें। हाँ, अब बोलने को बोल सकते हैं बट डेफिनेशन यही रहेगी। Yes Manas, as of now base candle होना जरूरी है। बेस कैंडल कब होना जरूरी नहीं है ये आने वाली क्लासेस में हम पढ़ने वाले हैं। आने वाली क्लासेस में हम ऐसे भी कंसिडर करेंगे जिसमें बेस कैंडल ना हो तो भी हम कंसिडर करेंगे, बट इनिशियली बिल्कुल फाउंडेशन पढ़ रहे हैं तो बिल्कुल स्केच से चलेंगे एकदम से, किसी भी चीज पे एडवांस पे जंप नहीं करेंगे। तो एक पैटर्न तो ये हो गया जो कि हमने प्रीवियस स्लाइड में पढ़ा। अब इसी के अंदर में सेकंड पैटर्न क्या हो सकता है? जरूरी नहीं है ना कि ऑलवेज प्राइस डाउन आए और फिर फाइट हो और फिर अप जाए। मतलब ऐसा भी तो हो सकता है कि ये कंसेप्ट एज इट इज रहे, मतलब बेस के बाद में रैली बनी, बिकॉज डिमांड जोन में हमें रैली तो चाहिए चाहिए, बट इससे पहले पॉसिबल ये भी है कि ग्रीन कैंडल ही बन जाए, मतलब ये रेड कैंडल ना बन के ग्रीन कैंडल ही बन जाए, कुछ इस टाइप से, ये भी तो पॉसिबल है। अगर ऐसा होता है तो अब हम इसे कैसे रीड करेंगे? रैली बेस रैली, और इन शॉर्ट इसे हम बोलेंगे आरबीआर पैटर्न। मतलब इस केस में क्या हुआ, बेस कैंडल से पहले प्राइस डाउन आई, लेकिन इस केस में क्या है, पहले से ही प्राइस अप जा रही है और फिर बेस कैंडल बन के फिर अगेन प्राइस अप ही जा रही है। अभी आप लोगों को कुछ भी अज्यूम नहीं करना कि हम कैसे अज्यूम करेंगे, अभी सिर्फ वो सुने जो मैं आपको बता रहा हूं, आपको हर क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा, डोंट वरी। अब देखिए ये पैटर्न तो हो गया बेसिकली डिमांड जोन के। अब सप्लाई जोन का पैटर्न कौन सा हो सकता है? हमने प्रीवियस स्लाइड के अंदर में देखा कि ये डिमांड का था, सप्लाई का पैटर्न कुछ इस टाइप से था जिसमें पहले रैली बनी है, फिर बेस बनी है और फिर ड्रॉप बनी है। तो इसी पैटर्न को वापस से यहाँ पे नोट डाउन कर लेते हैं। मतलब पहले प्राइस के अंदर में एक रैली आना, आफ्टर रैली एक बेस कैंडल बनना, दैट मीन्स जो प्राइस अप जा रही थी बाइंग प्रेशर के साथ में वो रुक गई है। रुकी क्यों? क्योंकि यहाँ पे बेस कैंडल कब बनती है? जब बायर और सेलर की फाइट होती है। इसका मतलब यहाँ पे सेलर आ गए हैं, सफिशिएंट सेलर आ गए हैं और अब बायर और सेलर की फाइट चल रही है। हो सकता है कि इसके बाद में सेम यही पैटर्न बन जाए, मतलब प्राइस जो अप जा रही है वो अप ही चली जाए, और हो सकता है कि यहाँ से प्राइस डाउन आ जाए। अगर यहाँ से प्राइस डाउन आती है तो हम इस पैटर्न को बोलेंगे कि ये पैटर्न हुआ drop base and sorry rally base and drop, जो कि एक सप्लाई जोन का पैटर्न है। Green candle that means price के अंदर में एक रैली है, यहाँ पे base candle and red candle, इसको हम रीड कर रहे हैं एज ए ड्रॉप, तो ये पैटर्न हो गया रैली बेस ड्रॉप, और इन शॉर्ट इसे हम बोलेंगे आरबीडी। अब सेकेंड पैटर्न क्या हो सकता है इसी के अंदर में, इसको एज इट इज कॉपी कर लेते हैं। देखिए सप्लाई जोन है, दैट मींस बेस कैंडल के बाद में प्राइस तो डाउन आएगी, अगर सप्लाई जोन है तो प्राइस में हो क्या सकता है कि हो सकता है कि यहाँ पे भी एक ड्रॉप ही बन जाए। जरूरी नहीं है ना कि पहले प्राइस अप जाए और फिर डाउन आए, ऐसा भी तो हो सकता है ना पहले से प्राइस डाउन आ रही थी, डाउन आने के बाद में अगेन वो डाउन ही आ गई। इन शॉर्ट इस पैटर्न को हम बोलेंगे DBD, that means drop base drop pattern. तो बेसिकली ये दोनों पैटर्न हुए डिमांड जोन के और ये दोनों पैटर्न हुए हमारे पास में सप्लाई जोन के। तो ये हो गए पैटर्न ऑफ द जोन। अब पैटर्न ऑफ द जोन में आपको एक चीज समझ में आई है, टॉपिक का मैं नाम भी दे देता हूं ताकि आपको नोट्स बनाते टाइम ध्यान में रहे कि हमने बेसिकली क्या पढ़ा है। डिमांड जोन के पास, डिमांड जोन में हमारे पास में टू पैटर्न है, एक है ड्रॉप बेस रैली, एक है rally base rally. Same supply zone में भी हमारे पास में टू पैटर्न है, rally base drop and drop base drop. कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं एक बार मैं वापस से रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से सुने सभी लोग। डिमांड जोन का जो फर्स्ट पैटर्न है उसमें ऐसा है कुछ कि प्राइस पहले डाउन आई, मतलब सेलर विन विन सिचुएशन में है। उसके बाद में एक बेस कैंडल बनी, इसका मतलब अब बायर और सेलर की फाइट हो रही है, और उस फाइट का रिजल्ट ये निकला कि वहां पे प्राइस अप गई है, प्राइस के अंदर में एक रैली है। दैट मीन्स यहाँ पे पेंडिंग के बाई ऑर्डर है, और अगर प्राइस डाउन आना, फिर बेस बनना और फिर प्राइस अप जाना, तो इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे as a drop base rally pattern. यहाँ पे कुछ इस टाइप से हुआ कि पहले से ही प्राइस अप जा रही थी, अप जाने के बाद में एक बायर और सेलर की फाइट स्टार्ट हुई। हो सकता है कि किसी पॉइंट के ऊपर में सेलर आ गए, बट अल्टीमेटली उस फाइट के बाद में भी जो बुलिश मोमेंटम कंटिन्यू था वो अब भी कंटिन्यू है, मतलब प्राइस अभी भी अप ही जा रही है। तो इस पैटर्न को हम रीड करेंगे rally base rally. Supply zone का जो फर्स्ट पैटर्न है that means rally base drop, पहले प्राइस अप गई है, अप जाने का मतलब प्राइस के अंदर में बाइंग प्रेशर था, उसके बाद में एक बायर सेलर की फाइट हुई और फाइट का रिजल्ट ये निकला कि सेलर जो है वो इस बार विन विन सिचुएशन में है, जो कि प्राइस को डाउन लेके आए हैं। दैट मीन्स इस एरिया में जो बेस कैंडल का एरिया है यहाँ पे अभी भी पेंडिंग के सेल ऑर्डर है, तो प्राइस अप जाके डाउन आना that means rally base drop. Second pattern में पहले से ही प्राइस डाउन आ रही थी और डाउन आने के बाद में वहां पे बायर आए, कुछ कंपटीशन हुआ, कुछ फाइट हुई, उसकी वजह से एक बेस कैंडल बनी है एंड अगेन उस फाइट के बाद में सेलर ही विन विन सिचुएशन में है। मतलब जो प्राइस अगर डाउन आ रही थी उस फाइट के बाद में अगेन वो डाउन ही आती है। तो इस पैटर्न को हम रीड करेंगे DBD pattern, drop base drop pattern. देखिए डिमांड जोन का जो पैटर्न है उसके अंदर में after base candle always green candle बनेगी और supply जोन का जो भी पैटर्न होगा उसके अंदर में after base candle always red candle बनेगी। Simple formula. अब एक एक नाम और देते हैं, लाइक ड्रॉप बेस रैली तो दे दिया, अब अलग से एक नाम और देते हैं टेक्निकली। वो नाम क्या होगा? इस रेड कैंडल को हम नाम देने वाले हैं लेगिन, इसको बेस ही रहने देते हैं और रैली को हम नाम देने वाले हैं लेग आउट। इसका मतलब लेगिन बेस लेग आउट। सेम यही कंसेप्ट यहां पे रहेगा, ये रैली हो चाहे ड्रॉप हो, मतलब बेस कैंडल से जो लेफ्ट हैंड साइड में कैंडल है वो ऑलवेज होगी लेगिन कैंडल और बेस कैंडल के राइट हैंड साइड में जो कैंडल है वो होगी always leg out candle. Same यहाँ पे बेस कैंडल से जो लेफ्ट हैंड साइड में कैंडल है, चाहे ग्रीन हो चाहे रेड हो, वो होगी लेगिन कैंडल और बेस कैंडल के जस्ट बाद में जो कैंडल है वो होगी लेग आउट कैंडल।
मतलब और फोर केसेस में जितने भी चारों केस हैं उन सब के अंदर में यही डेफिनेशन रहेगी। बेस कैंडल के जो लेफ्ट हैंड साइड के अंदर में होगी वो होगी लेगिन कैंडल, और बेस कैंडल के जो राइट हैंड साइड में होगी वो होगी लेग आउट कैंडल। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट सुनिए, लेगिन एंड लेग आउट जो है ऑलवेज एक्साइटिंग कैंडल होगी। Leg in and leg out should be always an exciting candle. Base candle का फॉर्मूला आपको पता ही है कि बॉडी पार्ट जो है टोटल रेंज के 50% पार्ट से कम है, तो वो फिर वो बेस कैंडल होती है, और एक्साइटिंग कैंडल के अंदर में 50% पार्ट से ज्यादा है बॉडी पार्ट, तो लेगिन एंड लेग आउट जो है वो ऑलवेज एक्साइटिंग होगी। एंड रिमेंबर, डिमांड जोन के अंदर में लेग आउट ऑलवेज ग्रीन होगा। यहां पे आप देख सकते हैं इन दोनों केसेस के अंदर में, इस डिमांड जोन में एंड इस डिमांड जोन के अंदर में leg out candle always green है। supply जोन के अंदर में leg out candle always red candle होगी। इन दोनों केस में लेगिन कैंडल कुछ भी कलर की हो सकती है। मतलब यहां पे आप देख रहे हैं कि लेगिन कैंडल डिमांड जोन में ग्रीन कलर की भी है और रेड कलर की भी है। इस पैटर्न में रेड कलर की लेगिन है, इस पैटर्न में ग्रीन कलर की लेगिन है। सिमिलरली supply जोन के अंदर में इस पैटर्न में लेगिन का कलर ग्रीन है, लेकिन इस पैटर्न के अंदर में लेगिन का कलर रेड है। बट एक चीज कंफर्म है, और वो चीज ये कि लेग आउट कैंडल जो है वो ऑलवेज डिमांड जोन में ग्रीन होगी और supply जोन के अंदर में रेड होगी। लेग आउट कैंडल जो है डिमांड जोन के अंदर में ग्रीन होगी और supply जोन के अंदर में रेड होगी। और लेगिन एंड लेग आउट दोनों की दोनों ही एक्साइटिंग कैंडल होनी चाहिए। अब इनके बाद में कुछ भी बने, इसके बाद में चाहे बेस बने या कुछ भी बने, वो एक अलग चीज है। देखिए लेगिन भी मल्टीपल हो सकती है, हो सकता है कि इससे जस्ट पहले भी एक लेगिन कैंडल हो कुछ इस टाइप से, उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ा। स्टिल हम इसे ऐसे ही रीड करने वाले हैं, लेगिन बेस लेग आउट। हमें minimum one leg in and one leg out चाहिए हर एक पैटर्न के अंदर में, one leg in one base and one leg out, ये हमें चाहिए। अगर मल्टीपल है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। हो सकता है कि टू लेगिन हो, टू लेग आउट हो और टू बेस कैंडल हो, क्योंकि बेस लेग आउट कैंडल जो है वो भी हो सकता है यहाँ पे मल्टीपल हो, बट स्टिल हम इसे रीड ऐसे ही करेंगे, leg in base and leg out. Yes, मैं वापस से रिपीट कर देता हूँ लास्ट वाला पॉइंट। बेस कैंडल से जो लेफ्ट हैंड साइड में जो कैंडल होगी वो ऑलवेज लेगिन कैंडल होगी, और राइट हैंड साइड के अंदर में जो कैंडल होगी वो ऑलवेज लेग आउट कैंडल होगी। हमने देखा कि डिमांड जोन के अंदर में leg out candle always green है। इन केसेस के अंदर में डिमांड जोन में leg out candle always green है, वाइल supply जोन के अंदर में जो लेग आउट कैंडल है वो ऑलवेज रेड है। लेकिन लेगिन कैंडल कोई भी कलर की हो सकती है। यहाँ पे देखिए लेगिन कैंडल जो है वो रेड है, यहाँ पे लेगिन कैंडल का कलर ग्रीन है। सिमिलरली यहाँ पे लेगिन कैंडल रेड है और यहाँ पे लेगिन कैंडल ग्रीन है। तो लेगिन का कलर कुछ भी हो सकता है, लेकिन लेग आउट का कलर जो है अगर ग्रीन है तो मतलब वो डिमांड जोन का पैटर्न है, और लेग आउट का कलर अगर रेड है तो मतलब वो supply जोन का पैटर्न है। लेगिन और लेग आउट दोनों की दोनों ही एक्साइटिंग कैंडल होनी चाहिए। Yes, multiple leg in, multiple leg out, multiple base भी हो सकती है। हो सकता है कि टू लेगिन कैंडल हो, टू बेस कैंडल हो और टू लेग आउट कैंडल हो, बट स्टिल अभी भी हम इसे रीड ऐसे ही करेंगे, leg in, base and leg out, और अभी भी पैटर्न डिमांड जोन का ही रहेगा। हर एक पैटर्न को फॉर्म होने के लिए मिनिमम थ्री कंपोनेंट हमें चाहिए, और वो मिनिमम थ्री कंपोनेंट है, एक लेगिन, एक बेस एंड एक लेग आउट। यस अतुल, वही बताया कि बेस कैंडल मैक्सिमम हो सकती है, कोई भी इश्यू नहीं है, लेकिन ये दोनों की दोनों कैंडल जो है वो एक्साइटिंग होनी चाहिए और मिनिमम वन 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 चाहिए हमें, one leg in, one base and one leg out candle. And remember, हमने स्ट्रेंथ ऑफ द जोन में पढ़ा, वही सेम चीज है। ये देखिए वही तो पैटर्न है जो अभी हम पढ़ गए हैं। इसका मतलब क्या है? Too many pending order at the base, very strong buying. क्यों? क्योंकि यहाँ पे maximum number of leg out है, टू लेग आउट कैंडल है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट सुन लीजिए, चाहे नोट डाउन कर सकते हैं। जितनी ज्यादा लेग आउट कैंडल होंगी, जितनी ज्यादा लेग आउट कैंडल होंगी वो जोन उतना ही पावरफुल होगा। And remember, leg out candle जो है ज्यादा से ज्यादा एक्सप्लोजिव होनी चाहिए। लेगिन कैंडल एक्सप्लोजिव ना हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट लेग आउट कैंडल जो है वो बहुत अच्छी एक्सप्लोजिव होनी चाहिए। जितनी लेग आउट एक्सप्लोजिव होगी और जितनी number of leg out candle होगी वो एरिया उतना ही स्ट्रॉन्ग होगा। स्ट्रॉन्ग होने का मतलब ये कि उसमें पेंडिंग ऑर्डर बहुत सारे होंगे। डिमांड जोन का है तो बाइंग के पेंडिंग ऑर्डर होंगे, और अगर supply जोन का है तो सेलिंग के पेंडिंग ऑर्डर होंगे, और वो एरिया आसानी से ब्रीच नहीं करेगा। अननेसेसरी कोई भी स्ट्रॉन्ग सेलिंग प्रेशर आता है अगर डिमांड जोन के अंदर में, तो भी पॉसिबल है कि वो एरिया सर्वाइव कर जाए, क्योंकि वहां पे बहुत सारे पेंडिंग ऑर्डर्स थे। जेनी, एज ऑफ नाउ सिर्फ इतना फोकस कीजिए कि हमें बेस कैंडल चाहिए। अगर रेड कैंडल के बाद में डायरेक्टली ग्रीन कैंडल आ गया, दैट मींस अभी के लिए हम उसे कंसीडर नहीं करेंगे। हो सकता है कि आने वाली क्लासेज में हम उसे कंसीडर करें, बट अभी के लिए हम बिल्कुल भी कंसीडर नहीं करेंगे।
अभी के लिए हमें ये ऑल थ्री कंपोनेंट चाहिए, leg in, base and leg out, चाहे कोई भी पैटर्न क्यों ना हो, ये हमें चाहिए चाहिए। लेग इन अगर बहुत अच्छी एक्सप्लोजिव नहीं है तो भी चलेगा, बट हाँ एक्साइटिंग जरूर होनी चाहिए। एक्साइटिंग का मतलब बॉडी पार्ट जो है वो 50% पार्ट से, टोटल रेंज के 50% पार्ट से ज्यादा होना चाहिए। Yes, strength of the zone depends on the number of leg out candle. जितनी ज्यादा number of leg out candle होंगी वो जोन उतना ही पावरफुल होगा। एंड इसका मतलब ये नहीं है, देखिए कि यहाँ पे आप ये सोचें कि ये भी तो लेग आउट कैंडल है जिसका बॉडी पार्ट ज्यादा है, ये भी लेग आउट कैंडल है जिसका बॉडी पार्ट ज्यादा है, मतलब एक्साइटिंग कैंडल तो है ना ये दोनों की दोनों, क्योंकि इनका बॉडी पार्ट ज्यादा है। बट बेसिकली इन्होंने क्या अचीव किया, आप देखेंगे इन दोनों की जो कंबाइंड रैली है वो इसकी रैली से भी कम है, इसकी रैली के भी हाफ है। तो ऐसी तो अगर टू की जगह अगर थ्री कैंडल भी है ना तो भी बेसिकली कुछ काम की नहीं है, क्योंकि प्रैक्टिकली समझ में आ रहा है इन तीनों का अगर टोटल करें तो भी ओपनिंग और क्लोजिंग का डिफरेंस जो है इसके कंपेरेटिवली कम है। गार्बेज एरिया ये। बट अभी के लिए अगर आप मार्किंग कर रहे हैं ना तो मार्किंग हमें प्रॉपर करनी है। अगर ये लेग आउट है हमारे अकॉर्डिंग रूल के अकॉर्डिंगली तो हमें उसे मार्क करना कि ये लेग आउट है। अगर ये लेग इन है, लेग इन है, लेग आउट एक्साइटिंग चाहिए हमें, एक्सप्लोजिव की तो बात ही नहीं की है। मार्किंग हम बिल्कुल स्केच से करेंगे, दैट मीन्स उसमें कोई भी शॉर्टकट यूज नहीं करेंगे कि हम देखें ही ऐसे जोन जो कि बहुत अच्छे हों। ऐसा नहीं करना कि आप हमेशा ये देखें कि लेग आउट अच्छी नहीं है तो चलो इसको मार्क ही नहीं करते हैं। Initially one and two days, initially two three days के अंदर में आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को हर एक वो एरिया मार्क करना है जो कि हमारे रूल के अकॉर्डिंगली फिट हो। दैट मीन्स उसमें leg in, base, leg out, all three component हो, वो आपको मार्क करना है। अभी से ये शॉर्टकट नहीं लेना कि यहाँ तो लेग आउट अच्छी नहीं है क्यों मार्क करें। वो शॉर्टकट कब लेना है वो मैं आपको बताऊंगा। अब आप में से किसी ने अगर होमवर्क किया हो तो एक चैलेंज आया होगा आपके सामने, ऑब्वियसली जिन्होंने होमवर्क किया उनके सामने जरूर आया होगा, वो ये कि आप कंफ्यूज हुए होंगे बहुत बार कि इसको बेस कैंडल कंसीडर करें या फिर लेग आउट कैंडल कंसीडर करें। आई I mean mean, इसको बेस कैंडल माने या फिर एक्साइटिंग कैंडल माने, क्योंकि 50-50% का जो रूल है, बट ऐसा भी तो हो सकता है ना कि स्लाइटली 48%, 49% हो या फिर 51% हो, 52% हो। यस, दैट इज पॉसिबल. अब मेरी बात ध्यान से सुने, Trading व्यू पे आपको कुछ एक इंडिकेटर मिलते हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, जो कि बेस कैंडल को as a blue candle identify कर देते हैं। एक सिंपल स्क्रिप्ट लिखी जाती है, जो कल हमने फॉर्मूला लिखा था ना, यही फॉर्मूला उसके अंदर में पाइन स्क्रिप्ट के थ्रू इंप्लीमेंट किया जाता है, जो कि बेस कैंडल को आपको बता देगा कि ये बेस कैंडल है। आपको ज्यादा ढूंढना नहीं पड़ेगा कि बेसिकली ये जो बेस कैंडल है, मतलब कि यहाँ पे तो समझ में आ रहा है, बट अगर किसी के अंदर में कुछ ऐसा एरिया हो तो हो सकता है कि आप कंफ्यूज हो जाए कि इसको बेस कंसीडर करें या लेग आउट एक्साइटिंग कंसीडर करें। तो फिर आप सोचेंगे कि कुछ ऐसा फॉर्मूला होता जिससे हमें पता लग जाता है कि एग्जैक्टली 50 परसेंट है या फिर 49 परसेंट है या फिर 51 परसेंट है। अगर बॉडी 49 परसेंट है दैट मींस बेस कैंडल है, और अगर 50 या 51 परसेंट से ज्यादा है तो हो सकता है कि वहां पे एक्साइटिंग कैंडल है। Trading व्यू में ऐसे फॉर्मूले हैं, बट मेरी बात ध्यान से सुने, किसी को भी, सिंगल पर्सन को भी ऐसा कोई भी इंडिकेटर यूज नहीं करना है, किसी को भी यूज नहीं करना है। और जो यूज करेंगे ट्रस्ट मी उनकी Trading सबसे खराब होगी, ये मैं गारंटी के साथ में बोल सकता हूं आपको। अगर वो चीज ज्यादा यूजफुल होती, क्योंकि यहाँ पे देखिए बहुत बार केस ऐसे होंगे जिसमें अगर बॉडी 52%, 55% या 60% है तो भी हम उसे बेस कैंडल कंसिडर करेंगे। मतलब दिखने में वो एक्साइटिंग कैंडल लगेगी लेकिन फिर भी हम उसे बेस कैंडल मानेंगे। कभी कभी ऐसा होगा दिखने में क्लियर कट बेस कैंडल दिख रही है, हो सकता है उसकी बॉडी 45% हो, बट हो सकता है कि हम उसे एक्साइटिंग कैंडल मान रहे हो कि गैप के साथ में हो वो, हो सकता है वो गैप के साथ में हो। तो कभी 60% बॉडी वाली को भी हम बेस कैंडल कंसीडर करेंगे, तो कभी 65% वाली को भी हम बेस कैंडल कंसीडर करेंगे, और कभी हम 45% वाली को भी एज ए लेग आउट मान सकते हैं अगर वो गैप के साथ में। तो प्राइस एक्शन को देखते ही आपको समझ में आ जाएगा। अभी जैसे जैसे हम एग्जाम्पल पे आएंगे तो मैं आपको एग्जाम्पल बताते जाऊंगा, मैं ऐसे एग्जाम्पल डिस्कस करूंगा जिनके अंदर में आपको क्लियरली समझ में आए कि हाँ यहाँ पे हो क्या रहा है। फिर आपको खुद समझ में आएगा कि अगर यहाँ पे मैं अगर इंडिकेटर यूज कर रहा होता तो इंडिकेटर तो मुझे इसको बेस कैंडल सजेस्ट कर देता, या फिर हो सकता है कि इंडिकेटर जो है वो मुझे यहाँ पे इसको एक्साइटिंग कैंडल सजेस्ट कर देता, और अगर एक्साइटिंग कैंडल सजेस्ट कर देता दैट मीन्स वहां पे बेस कैंडल बनी नहीं, और बेस कैंडल बनी नहीं तो हमारा जोन बना ही नहीं। तो क्या उस एरिया को कंप्लीटली छोड़ दें? क्या उस एरिया में जो मूव आई है उसको इग्नोर कर दें? कहने का मतलब ये कि सिंपल कंसेप्ट मान के चलिए, जैसे यही बेस कैंडल है, लेट्स सपोज ये बेस कैंडल मैंने यहां रख दी। अब आपके सॉफ्टवेयर ने, आपका जो इंडिकेटर है उसने आपको ये सजेस्ट किया कि इसकी बॉडी बॉडी पार्ट जो है वो 50% से स्लाइटली ज्यादा, मे बी 51% है फिर 52% है। तो आपके अकॉर्डिंगली ये डिमांड जोन नहीं होगा, आपके सॉफ्टवेयर के अकॉर्डिंगली ये डिमांड जोन नहीं बन सकता। अब एक छोटा सा पॉइंट है, उसको ध्यान से सुने। इसका ओपनिंग और क्लोजिंग, इसी की वजह से तो ये एक्साइटिंग कैंडल बन गई ना। हल्का सा क्या फर्क पड़ता कि अगर ये यहां ओपन हो जाती, मतलब कुछ भी चेंज नहीं हुआ, बस ओपन ओपन जो वो यहां हो गया इस पॉइंट के ऊपर में।
यहाँ पे ओपन हो गया, लो अभी भी वही है, हाई अभी भी वही है, क्लोज अभी भी वही है, बस ओपन हल्का सा ऊपर हुआ था, वापस से लो वही लगाया, तो फिर ये बेस कैंडल हो जाती है और आपका सॉफ्टवेयर या आपका इंडिकेटर इसे बता देता कि ये एक बेस कैंडल है। बट अगर प्रैक्टिकली समझ रहे हैं तो मेरे अकॉर्डिंगली यहाँ ओपन होने पे भी बेस कैंडल है और यहाँ ओपन होने में भी बेस कैंडल है, क्योंकि मैं इस मूव को इग्नोर नहीं कर सकता। ये मूव क्लियरली इंडिकेट कर रही है कि यहाँ पे प्राइस अप गई है और प्राइस अप तभी जाती है जब इस एरिया में बाइंग के पेंडिंग ऑर्डर हो। तो फाइट का मतलब क्लियरली ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल बेस कैंडल पे ही चलें। रिमेंबर, अगर वो चीज इतनी ज्यादा यूजफुल होती तो मैं अभी एक घंटे के अंदर में विद इन वन आवर किसी भी एक अच्छे पाइन स्क्रिप्ट को हायर करके एक बहुत अच्छा इंडिकेटर आपको बना के मैं फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करवा देता। मॉर्निंग तक आप सबको वो इंडिकेटर मिल जाता है Trading व्यू के ऊपर में, जिसे आप इस इजीली यूज कर लेते हैं। और जो लोग आईटी से हैं वो जानते भी हैं कि इसमें क्या कॉस्ट लगेगी, कुछ भी कॉस्ट नहीं लगनी। और एज ए GTF हम उस चीज को बहुत अच्छे से डेवलप करवा सकते हैं। बट मैं नहीं चाहता कि ऐसे किसी भी इंडिकेटर पे आप चलें। GTF के स्टूडेंट सक्सेसफुल इसीलिए हैं क्योंकि वो देखिए सॉफ्टवेयर एक सिस्टम है जिसको हमने बनाया, सॉफ्टवेयर ने हमको नहीं बनाया। सॉफ्टवेयर को हमने कमांड दी है कि आप 50% का फॉर्मूला लीजिए, सॉफ्टवेयर की कोई गलती नहीं है, वो हमें वैसे की वैसे आइडेंटिफाई करके दे रहा है, वो हमें वैसे की वैसे आइडेंटिफाई करके दे रहा है। बट एक्चुअल में प्राइस एक्शन क्या है? प्राइस एक्शन अप गया है तो उसकी वजह से हम इस चीज को, ऐसा तो नहीं है कि बेस कैंडल कंसीडर नहीं करें क्योंकि हमारा सॉफ्टवेयर नहीं बता रहा, सॉफ्टवेयर को हमने कमांड दी है, बट प्रैक्टिकली उसके पीछे का रीजन समझना है। रिमेंबर, जो चीजें आपकी आईज स्कैन कर सकती हैं दुनिया का कोई भी सॉफ्टवेयर स्कैन नहीं कर सकेगा इस Stock Market में। जो प्राइस एक्शन आपकी आईज आइडेंटिफाई कर सकती हैं कि कितना कंसोलिडेशन चला है, क्या Sector सपोर्ट है, क्या प्राइस एक्शन कह रहा है यहाँ पे, वो चीजें कोई भी सॉफ्टवेयर कुछ भी यहाँ पे आपको एक अच्छी रिकमेंडेशन नहीं दे सकता। आने वाली क्लासेज में मैं हर एक पॉइंट बिल्कुल प्रैक्टिकली प्रूव कर दूंगा, बट अभी के लिए जो चीज मैंने आपको बताई है वो चीज आप लोग बिल्कुल ध्यान से सुन लें, इसलिए मैंने पहले से अवेयर करवा दिया आपको। यस विलास, स्पाइडर सॉफ्टवेयर की बात कर लेते हैं। स्पाइडर सॉफ्टवेयर ने मुझे इतनी बार पर्सनली कांटेक्ट किया है कि आप हमारी जो टूल्स अपने स्टूडेंट्स को बेचिए, हमारी जो टूल आप अपने स्टूडेंट को सेल कीजिए। एंड ट्रस्ट मी, उन्होंने मुझे मतलब बिल्कुल एकदम से एडवांस सिस्टम और साथ के अंदर में आपको जो भी मैं सेल करूंगा उसके ऊपर मैं एक बहुत अच्छा कमीशन ऑफर किया। और मेरे कहने पे मैं उसके अंदर में बस दो अच्छी चीजें बताऊंगा आपको, क्योंकि जो अच्छी चीजें वही बताऊंगा, बुरी तो क्यों बताऊंगा उसकी। दो अच्छी चीजें जो बताऊंगा आप मेरे कहने पे सबके सब लोग उसे बाय कर लेंगे और मुझे अच्छा खासा कमीशन भी मिलेगा। बट मैं नहीं चाहता कि एक सिंगल पैसा भी आप किसी चीज पे इन्वेस्ट करें।
तो इसलिए जो मैं कह रहा हूं बिल्कुल उसको सीरियसली लें। किसी भी टाइप के सॉफ्टवेयर में फंसने की जरूरत नहीं है, चाहे स्पाइडर हो, चाहे ईओडी हो, चाहे मेटास्टॉक हो, चाहे रियल टाइम हो, चाहे कोई भी सॉफ्टवेयर हो। इन सब के क्या क्या यूज हैं और वो हमें क्या क्या बेनिफिट देते हैं वो मैं आपको वैसे ही सब चीजें बता दूंगा, जरूरी नहीं है कि उनको आप यूज करें। ओके, क्विकली एक बार कंफर्म कर दीजिए कि किसी और को भी वॉइस में प्रॉब्लम आ रही है क्या? Okay, that means voice okay है। तो जिन लोगों को प्रॉब्लम आ रही है प्लीज एक बार अपनी ऑडियो सेटिंग चेक कर लें। जिनको लग रहा है कि वॉइस ब्रेक हो रही है एक बार ऑडियो सेटिंग चेक कर लें। अगर अभी भी काम नहीं करती है तो क्विकली लॉग ऑफ करके वापस से लॉग इन कर लें। ओके, अब देखिए ये तो हो गए पैटर्न। अब इन पैटर्न से मिलके बने Demand & Supply, उनके जोन, उनको आइडेंटिफाई करने से पहले थोड़ी सी एक बार इसके ऊपर मैं प्रैक्टिस कर लेते हैं कि बेसिकली किस टाइप के दिखते हैं पैटर्न चार्ट के ऊपर में, क्योंकि पेन टूल पे और चार्ट पे दिखने में काफी कंफ्यूजन हो सकता है ना, और वो कंफ्यूजन में भी ऐसा हो सकता है कि जैसे कि मैथ्स की प्रॉब्लम में होती है ना, जिसपे मीम्स बनते हैं कि पढ़ के इतना इजीली गए और क्वेश्चन इस टाइप से आता है घुमा फिरा के। कोई भी चार्ट ओपन कर लेते हैं, बस पैटर्न को देख रहे हैं, कोई भी रैंडमली चार्ट हो सकता है। आप लोग मुझे क्विकली बताते चलिए साथ साथ में कि इस पैटर्न को हम क्या नाम देंगे। यस, डीबीआर पैटर्न है, ड्रॉप बेस रैली पैटर्न, क्योंकि आप देख रहे हैं क्लियरली प्राइस पहले डाउन आई है, डाउन आने के बाद में बेस कैंडल फॉर्म हुई और फिर प्राइस अप गई है। मतलब प्राइस में पहले ड्रॉप है, फिर बेस है, फिर बेस है, फिर रैली है। हम रीड ऐसे ही करेंगे, ड्रॉप बेस रैली, ये एक डिमांड जोन का पैटर्न है। ओके, अभी एक एग्जांपल बता रहा था, अभी उसी पे बात कर लेते हैं। क्या ये कोई पैटर्न है? यस, 50-50% आंसर है। कुछ लोगों को समझ में आ रहा पैटर्न है, कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं है पैटर्न। लेट मी क्लियर, मैं क्लियर कर देता हूं इस चीजों को। अभी देखिए यही चीज डिस्कस कर रहे थे। एज पर रूल ये कैंडल क्लियरली इंडिकेट कर रही है कि बेस कैंडल है, क्योंकि इसका बॉडी पार्ट जो है वो टोटल रेंज के 50% पार्ट से कम है। बट क्या टेक्निकली अगर प्रैक्टिकली समझें तो क्या इस मूव को इग्नोर कर दें, यहां से लेके यहां तक जो आई है?
ये मूव अपने आप तो नहीं आई ना, डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो बाइंग होगी यहाँ पे इस एरिया में, तभी तो प्राइस अप गई है। कहीं से भी प्राइस अप जाए दैट मीन्स उस एरिया पे बाइंग थी, अभी भी पेंडिंग ऑर्डर है। और कहीं से भी प्राइस डाउन आ रही है दैट मीन्स उस एरिया के ऊपर में सेलिंग प्रेशर है, वहां पे सेल के ऑर्डर हैं। अब देखिए यही चीज समझा रहा हूं, ये एक रेड कैंडल है, दैट मीन्स ये है ओपन और ये है क्लोज। क्या फर्क पड़ जाता अगर इसका क्लोज यहां हो जाता तो? अगर इसका क्लोज यहां हो जाता तो आपके अकॉर्डिंगली जो हमने पढ़ा है वो क्लियरली यहाँ पे एक ड्रॉप बेस रैली पैटर्न होता। आप फिर कहते हैं कि ये एक ड्रॉप बेस रैली पैटर्न है। इन्हीं चीजों को तो प्रैक्टिकली समझना, ये चीजें सॉफ्टवेयर नहीं बता सकते। सॉफ्टवेयर ने तो इसको रिजेक्ट कर दिया कि ये भी बेस कैंडल है, ये भी बेस कैंडल है, तो ये पैटर्न नहीं है। बट मेरे अकॉर्डिंगली ये पैटर्न है क्योंकि यहां से बाइंग है। एज पर रूल, अभी आप रूल के साथ में ही खेलेंगे। एज पर रूल आप ये कहें कि ये बेस कैंडल सी लग रही है, छोड़ दीजिए। बट ये पॉइंट साथ साथ में मैं इसलिए लेके चल रहा हूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो कि कभी देखें कि यहां से फिर रैली क्यों आई। रैली आई, पेंडिंग ऑर्डर है, तभी तो देखिए प्राइस यहां से अप जा रही है, प्राइस अगेन डाउन आई और फिर यहां से प्राइस अगेन अप चली गई। इसको ब्रीच थोड़ी ना किया इस एरिया को। बट एनीवेज अभी के लिए सिर्फ एज पर रूल चलते हैं और एज पर रूल ये एक बेस कैंडल है तो इसको एक बार के लिए इग्नोर कर देते हैं। आने वाले टू थ्री डेज बाद में हम इन सबको कंसिडर करेंगे, बट अभी के लिए इग्नोर कर देते हैं। अब आप मुझे बताइए नेक्स्ट पैटर्न, ये कौन सा पैटर्न है? ओके, ये कौन सा पैटर्न है? इन थ्री कैंडल्स हैं। यस, ये हो गया DBR pattern, drop base rally pattern. अब देखिए यहाँ पे एक चीज और बता दूं मैं आपको कि इस पैटर्न में drop base rally, leg in base and leg out, leg out हुई, इसकी लेग आउट सेकंड पैटर्न की लेग इन हो सकती है। वापस से रिपीट कर रहा हूं, लेग इन, ये रेड कैंडल लेग इन है, ये एक बेस कैंडल है, क्लियरली समझ में आ रही है, और ये एक लेग आउट कैंडल है।
और इस पैटर्न की अगर हम बात करें तो ये इस पैटर्न की लेगिन कैंडल हो गई, ये बेस कैंडल हो गई और ये लेग आउट कैंडल हो गई। दैट मींस अगर इस पैटर्न की बात करें तो इस पैटर्न की जो लेग आउट कैंडल है आफ्टर बेस कैंडल, वो नेक्स्ट पैटर्न की लेगिन कैंडल भी हो सकती है, ये पॉसिबल है। ओके, अब इस पैटर्न को बताइए कि इसको कैसे रीड करेंगे। यस एग्जैक्टली डीबीडी पैटर्न। तो आई थिंक ये पैटर्न सबको क्लियर है। ओके, अब एक काम करते हैं, यहाँ पे एक चीज और पूछता हूँ आप लोगों से। ये बेसिकली जो आपको पैटर्न दिख रहा है ना, डिमांड जोन का first pattern this one DBR and supply zone का फर्स्ट पैटर्न आरबीडी, इन पैटर्न को हम बोलते हैं रिवर्सल पैटर्न। और डिमांड जोन का second pattern that is RBR और सप्लाई जोन का सेकंड पैटर्न, इसको हम बोलते हैं कंटिन्यूअस पैटर्न। रिवर्सल क्यों बोल रहे हैं? देखिए प्राइस रिवर्स हो रही है, पहले प्राइस जो है वो डाउन आई है, डाउन आने के बाद में बेस कैंडल बनी, फिर अप गई है, तो मतलब प्राइस रिवर्स हुई है। यहाँ पे आप देखेंगे पहले प्राइस अप गई है, अप जाने के बाद में फिर बेस कैंडल बनी और फिर डाउन आई है, मतलब प्राइस रिवर्स हुई है। यहाँ पे कुछ भी रिवर्स नहीं हुआ, मतलब पहले भी प्राइस कंटिन्यू अपसाइड में थी and after that again upside में ही है। यहाँ पे पहले भी प्राइस डाउन आ रही थी और यहाँ पे अभी भी प्राइस डाउन आ रही है। डियर एचपी, आपने जो भी आपका नाम है एचपी, पहले तो आप अपने चैट सेटिंग को please all panelist and attendees कर लें और ये क्वेश्चन को वापस से एक बार पेस्ट कर दें। एनीवेज आपका क्वेश्चन मैं रिपीट कर देता हूँ। आपने पूछा how to deal with gaps, क्या अभी कहीं पे भी हमने गैप का कुछ डिस्कशन किया कि हमें गैप को कैसे डील करना है? क्या अभी ऐसा कुछ भी आप मिस कर रहे हैं जिसकी वजह से मॉर्निंग में आपको कोई ट्रेड लेनी है और वो गैप का आपको कंसेप्ट नहीं क्लियर होगा तो आप ट्रेड नहीं ले पाएंगे?
आई थिंक आप इस गैप की बात कर रहे हैं कि इन गैप को कैसे डील करना है। अभी मैंने कुछ डिस्कशन ही नहीं किया गैप के ऊपर में कि गैप को कैसे डील करना है, गैप कैसे काम में आएगा। 14 या 15 क्लास का चैप्टर है गैप थ्योरी, 14 या 15 क्लास। तब तक के लिए रिलैक्स रहें। हर एक क्वेश्चन, चाहे गैप हो, चाहे इंडिकेटर हो, चाहे आरएसआई हो, चाहे Sector हो, हर एक चीज का आंसर मिलेगा, लेकिन पर्टिकुलर क्लास के अंदर में। ओके, अभी सिर्फ इन चीजों पे फोकस कीजिए। ट्रस्ट मी, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है जो मैं आपको अभी पढ़ा रहा हूं। हम बात कर रहे थे reversal pattern and continuous pattern की। रिवर्सल पैटर्न में प्राइस रिवर्स हो रही है, जबकि कंटिन्यूअस पैटर्न में प्राइस डिमांड जोन में अप है तो अप ही जा रही है, सप्लाई जोन में डाउन है तो डाउन ही जा रही है। ओके, अब क्वेश्चन ये है कि ऐसा क्यों? प्रैक्टिकली समझने की कोशिश करते हैं। पहले प्राइस डाउन आई, डाउन आने का मतलब एक चीज क्लियर है, वो ये कि सेलिंग प्रेशर ज्यादा है। हम ये भी कह सकते हैं कि सेलर विन विन सिचुएशन में है, तभी तो प्राइस डाउन आ रही है। उन सेलर को कंपटीशन देने के लिए बायर आए, और न सिर्फ यहाँ पे बायर ने फाइट की, न सिर्फ कंपटीशन दिया, उन्होंने प्राइस को रिवर्स भी कर दिया, प्राइस को अब भी लेके चले गए। मतलब डायरेक्शन के बिल्कुल अपोजिट काम किया। जो प्राइस डाउन आ रही थी उनको उसको बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन के अंदर में मूव करवा दिया। तो सोचिए बायर कितने पावरफुल होंगे। सेलिंग प्रेशर को रोकना और फिर खुद को प्रूव करना कि नहीं हम स्ट्रोंग हैं। और यहाँ पे देखिए क्या हुआ, यहाँ पे बाइंग प्रेशर कंटिन्यू था, कुछ सेलर आए कंपटीशन देने के लिए, कुछ टाइम के लिए फाइट चली, बट वो बाइंग प्रेशर अभी भी कंटिन्यू हुआ, वो बाइंग प्रेशर अभी भी कंटिन्यू हुआ। सेम यहाँ पे प्राइस अप जा रही थी, अप जाने के बाद में yes Vinod exactly like swim against river, यहाँ पे यही हो रहा है, swim against river. Price up गई है, अप जाने के बाद में एक बेस कैंडल बनी है, मतलब buyer already win win situation में थे। सेलर आए, उन्होंने कंपटीशन दिया, न सिर्फ कंपटीशन दिया, प्राइस को डाउन साइड में भी लेके आ गए।
इसका मतलब उन्होंने अपने आप को प्रूव किया कि हम आपसे ज्यादा पावरफुल हैं। प्राइस को डाउन साइड में लेके आए, अपोजिट डायरेक्शन में मूव करवाया, इसलिए ये पावरफुल। यहाँ पे प्राइस पहले से डाउन आ रही थी, बायर आए कंपटीशन के लिए, लेकिन बायर नहीं सस्टेन कर पाए, प्राइस अगेन डाउन ही आ रही है। तो टेक्निकली हम ऐसे कह सकते हैं कि रिवर्सल पैटर्न ज्यादा पावरफुल है as compare to the continuous. But इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि कंटिन्यूअस को हम इग्नोर कर दें। कंटिन्यूअस भी बहुत ज्यादा पावरफुल होता है, that depends on the price action on the chart. Price action पे डिपेंड करेगा, बहुत सारे अलग से कंपोनेंट होंगे लाइक Sector, गैप, इन सब चीजों पे डिपेंड करेगा। अभी के लिए मैंने एक छोटा सा क्लू दिया है आपको कि रिवर्सल पैटर्न जो है वो ज्यादा पावरफुल होते हैं as compare to the continuous pattern. फिर विजय जो आपने लाइन लिखी है वो किसी को भी नहीं दिखाई देगी क्योंकि आपने अभी चैट सेटिंग भी चेंज नहीं की है। आपने लिखा कि इतना मत लिखो, इतने क्वेश्चन मत लिखो, ये किसी को दिखेगा नहीं तो लोग कैसे मानेंगे आपकी बात। एनीवेज नो प्रॉब्लम, किसी को कितने भी क्वेश्चन लिखने दो, मैं टॉपिक के ऊपर में ही चल रहा हूँ। मुझे लग रहा है कि वाकई में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसका अभी आंसर करना चाहिए, मैं उसी का आंसर कर रहा हूँ। बाकी क्वेश्चन का मुझे पता है कि आने वाले कुछ सेकंड में, कुछ मिनट में ऑटोमेटिकली आंसर हो जाएगा। So that's not the issue. Okay, ये हो गए पैटर्न ऑफ ए जोन। अब हम बात करते हैं demand zone and supply zone को मार्क कैसे करते हैं उस चीज के ऊपर में। सबसे पहले हम बात करेंगे डिमांड जोन की। अब सब लोगों को मेल के अंदर में मेल सेंड किया था, वहां पे स्ट्रिक्टली रूल लिखा हुआ था एक कि बी ए गुड लिसनर, वो बहुत सोच समझ के लिखा था। आने वाली क्लास में आपको पता चलेगा कि वो चीज क्यों लिखी थी, क्योंकि आफ्टर फोर टू फाइव डेज आपको समझ में आ जाएगा कि मैं जो पूछ रहा हूँ वो ऑटोमेटिकली वैसे भी आंसर हो रहा है, तो धीरे धीरे अपने आप ही क्वेश्चन आंसर कम हो जाएंगे। बट अभी मैं भी समझ सकता हूँ कि जो एक्सपेक्टेशन, जो एक्साइटमेंट रहता है वो कुछ इस टाइप से होता है कि एक ही दिन में सब चीजें सीख लें, बट ट्रस्ट मी वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, अदरवाइज तो मैं सिखा देता आपको। सबसे पहले बात करते हैं डिमांड जोन की। मैं टेक्स्ट साइज थोड़ा सा इंक्रीज कर देता हूं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। Steps in identifying demand zone. Number one, सबसे फर्स्ट स्टेप क्या होने वाली है, कोई भी एक पर्टिकुलर चार्ट ओपन करेंगे वो किसी भी टाइम फ्रेम का हो सकता है। रिमेंबर जो पैटर्न हमने डिस्कस करे वो भी किसी भी टाइम फ्रेम पे हो सकते हैं, वो daily, weekly, monthly, quarterly, half yearly, yearly, sixty minute, seventy five minute, one twenty five minute, किसी भी टाइम फ्रेम पे हो सकते हैं, कोई भी इश्यू नहीं है।
अब कोई भी एक पर्टिकुलर chart ओपन करेंगे, एक्स वाई जेड, कोई भी टाइम फ्रेम ओपन करेंगे, डेली वीकली कुछ भी, और उसके ऊपर में स्टेप ये है, start from the current market price. Start from the current market price on the chart and mark a horizontal line at CMP, current market price. Current market price के अंदर में आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क करनी है। तो मैं सबसे पहले एक काम करता हूं, एक chart ओपन करता हूं। करंट मार्केट प्राइस क्या है एयू बैंक की? यस, एग्जैक्टली 942.05 है। हमें कैसे पता लगी? ये देखिए कैंडल है, ग्रीन कैंडल है। ग्रीन कैंडल में हमें पता है कि क्लोजिंग प्राइस जो है वो हायर बॉडी होती है, तो इसकी जो हायर बॉडी है वो क्लोजिंग प्राइस हो जाएगी। अब अभी तो कैंडल ये क्लोज हो चुकी है, डे क्लोज हो चुका है, बट अगर ये कैंडल लाइव होती तो, मतलब अगर हम मार्केट टाइम के अंदर में ही रिसर्च कर रहे होते और हमें स्टेप वन लिखनी होती तो क्या करते? तो देखिए जब आप लिख रहे हैं उस टाइम जो भी करंट मार्केट प्राइस है उसी को कंसिडर कर लीजिए। ऐसा जरूर नहीं कि उसको आप सेकंड सेकंड में चेंज करें कि वो चेंज हो गए तो आप उसे चेंज करें। आपको जो एक बार के लिए करंट मार्केट प्राइस आपके सामने दिख रही है वहीं पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट कर दें और इस हॉरिजॉन्टल लाइन पे डबल क्लिक करें। डबल क्लिक करने के बाद में इस लाइन को नाम दे दें CMP, that means current market price. और आप चाहें तो इसकी थिकनेस भी बढ़ा सकते हैं ताकि ये क्लियरली chart पे विजिबल रहे कि ये हमारी करंट मार्केट प्राइस लाइन है। Done with step number one. अब उसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, step number two. Step number two इस टाइप से है कुछ, लुक लेफ्ट एंड डाउन, मतलब डाउन साइड में देखना है और बैक साइड में देखना है, until you find an explosive up move. Explosive up move bracket में मैं लिख रहा हूं, that means green exciting candle, because demand zone identify कर रहे हैं तो ग्रीन एक्साइटिंग कैंडल हमें चाहिए। एक्सप्लोसिव अप मूव वर्ड इसलिए काम में लिया है ताकि आने वाले टाइम पे आपको ये चीज ध्यान में रहे कि बेसिकली जो कैंडल जितनी ज्यादा एक्साइटिंग है वो जोन उतना ही पावरफुल है। अभी के लिए आपको एक एक्साइटिंग कैंडल से ही काम चलाना है। तो सेकेंड स्टेप यह है, look left and down until you find an explosive up move.
Chart के ऊपर मैं वापस से जाते हैं, लुक लेफ्ट एंड डाउन करते हैं। लुक लेफ्ट एंड डाउन का रूल कुछ इस टाइप से है कि जैसे यहां से आप स्टार्ट कर रहे हैं तो एक रेफरेंस लाइन ले लें अपने लिए। जैसे अभी के लिए तो रेफरेंस लाइन यही है, आपने देखा कि यहां तक देख चुके हैं, यहां तक कोई भी explosive up move, that means green exciting candle नहीं दिख रही है। तो एक लाइन ले लें रेफरेंस के लिए, एक हॉरिजॉन्टल लाइन, बाद में इसे डिलीट कर देंगे कि यहां तक हम देख चुके हैं। अब क्या करना है, इस लाइन के साथ साथ में जाना है और ये देखना है कि नेक्स्ट प्राइस एक्शन कहां से स्टार्ट है, मतलब नेक्स्ट कैंडल कहां पे स्टार्ट है। अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड में जा रहा हूं तो मैं यहाँ पे क्लियरली देख पा रहा हूं कि नेक्स्ट कैंडल यहां से स्टार्ट है। क्या यहाँ पे कोई ग्रीन कैंडल है? यस, ये देखिए ग्रीन कैंडल है, ग्रीन एक्साइटिंग कैंडल है। As per theory, as per rule ये एक एक्साइटिंग कैंडल है, तो मतलब स्टेप टू हमें मिल गई है। बट लेट्स सपोज अगर ये एक्साइटिंग कैंडल यहाँ पे नहीं होती तो हम क्या करते हैं? मान के चलिए ये एक्साइटिंग कैंडल नहीं है तो हम क्या करते हैं, हम और डाउन जाते हैं। और डाउन जाने का मतलब यहां तक एक्साइटिंग नहीं है, यहां तक नहीं है, यहां तक नहीं है ग्रीन एक्साइटिंग कैंडल, तो यहां तक देख लिया कुछ भी नहीं है, तो इस लाइन को आप सीधा का सीधा यहां मूव कर लेते हैं। अब आपको ये नहीं देखना कि आप इसके ऊपर जाएं, remember look left and down, down word use में लिया गया तो डाउन साइड में ही देखना है। तो अब ये देखिए इस लाइन के नीचे नेक्स्ट प्राइस एक्शन कहाँ है, इस लाइन के नीचे नेक्स्ट प्राइस एक्शन देखेंगे आप, यहां से स्टार्ट है, यहां पे भी कुछ नहीं दिख रहा, प्राइस यहां तक आ गई लेकिन कुछ भी नहीं दिख रहा। Chart को थोड़ा सा और ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। अब ये नहीं कि आप ऊपर जाएं और ये कहें कि ये रहा एक्साइटिंग कैंडल, कि करंट मार्केट प्राइस से डाउन है तो इसको कंसिडर कर लें, या फिर ये कहें कि ये रहा एक्साइटिंग कैंडल, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, नहीं। रिमेंबर इस लाइन के डाउन साइड में ही होना चाहिए। अगर इस लाइन के अप साइड के अंदर में है तो उसका भी कुछ रूल है, वो भी बताऊंगा उसके लिए क्या करना है, बट अभी के लिए ये समझिए कि इस लाइन से डाउन साइड में हो। अब आप देखेंगे इस लाइन के डाउन साइड में नेक्स्ट प्राइस सेक्शन यहां से स्टार्ट है, इस बार हमें मिल गया तो हम यहीं पे रुक जाएंगे। तो मतलब देखने का ये मैंने आपको एक तरीका बताया कि देखना किस टाइप से, बिल्कुल सिंपल स्टेप है, इस लाइन के साथ साथ चलिए और जहां तक आप देख लें, जैसे अगर यहां तक देख लिया कुछ भी नहीं मिला तो यहां ले जाएं इस लाइन को। अब इस लाइन के ऊपर नहीं जाना है, इस लाइन के नीचे, और ये देखें कि नेक्स्ट प्राइस सेक्शन कहां से है, यहां से। इस टाइप से आप लोगों को देखना है। एनीवेज अभी के लिए मैं लाइन डिलीट कर रहा हूं बिकॉज हमें मिल तो पहले ही गया था। अगर रेफरेंस लाइन हमारी यहां थी और इस लाइन के साथ साथ में अगर हम जा रहे हैं तो क्लियरली समझ में आ रहा है कि यहाँ पे एक ग्रीन एक्साइटिंग कैंडल है। That means done with step number two. अब आते हैं स्टेप नंबर थ्री पे। स्टेप नंबर थ्री ये है, मार्क ऑल थ्री कंपोनेंट।
ऑल थ्री कंपोनेंट या ऑल थ्री एलिमेंट। ये कंपोनेंट कौन कौन से हैं? ये है leg in, base and leg out. हमें step number three mark all three, हमें लेग इन बेस लेग आउट, ये ऑल थ्री कंपोनेंट चाहिए। इनमें एक भी मिसिंग है तो फिर मतलब हम कहीं ना कहीं गलत है, हमें कुछ दूसरा ढूंढना पड़ेगा। हमें ये ऑल थ्री कंपोनेंट चाहिए। अब ये देखिए क्या यहाँ पे ऑल थ्री कंपोनेंट है क्या इस एरिया में? यस, देखिए बेस कैंडल भी है, बेस कैंडल से लेफ्ट हैंड साइड के अंदर में एक एक्साइटिंग कैंडल है जिसको हम लेगिन कैंडल कंसीडर कर सकते हैं। चाहे मल्टीपल एक्साइटिंग हो मल्टीपल लेगिन हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मिनिमम एक लेगिन कैंडल चाहिए थी जो कि मिल चुकी है। बेस कैंडल मल्टीपल भी हो सकती है, वन टू थ्री फोर फाइव कितनी भी हो सकती है। हाँ, एक जोन के लिए कितनी बेस कैंडल बेस्ट रहती है वो हम बाद में पढ़ने वाले हैं। अभी के लिए आपको जितनी भी बेस कैंडल मिले सबको कंसिडर करना है। तो यहाँ पे टू बेस कैंडल है एंड इसके बाद में after that right hand side में हमारे पास में एक लेग आउट कैंडल भी है। तो leg in base base leg out all three component हमारे पास में है। तो मतलब ऑल थ्री स्टेप्स हम कर चुके हैं। तो हम एक बार के लिए यहीं रुक जाते हैं। अगर डेफिनेटली हमें कुछ दूसरा एरिया ढूंढना हुआ तो हम और डाउन जाएंगे, बट एक बार के लिए इस एरिया को मार्क करते हैं। इस लाइन को हटा देते हैं, रेफरेंस लाइन को, क्योंकि एक बार के लिए हमें हमारा जोन मिल चुका है। स्टेप थ्री तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। वापस से रिपीट कर रहा हूं, स्टेप वन ये थी कि mark a horizontal line at current market price. बिल्कुल इजी है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन पिक करनी है और करंट मार्केट प्राइस पे जिस भी टाइम फ्रेम का चार्ट आपने ओपन कर रखा है वहां पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन प्लेस कर दें। Point number two, look left and down until you find an exciting candle, explosive up move. और वो एक्सप्लोजिव मूव ये होना चाहिए कि वहां पे एक ग्रीन कैंडल होनी चाहिए, ग्रीन एक्साइटिंग कैंडल। तो हमने क्या किया, रेफरेंस के लिए एक लाइन ड्रॉ की थी कि यहां तक तो कुछ है नहीं। अब इसके लेफ्ट हैंड साइड में और डाउन साइड में देखते हैं कि नेक्स्ट प्राइस एक्शन कहां से है, नेक्स्ट कैंडल कहां पे है। नेक्स्ट कैंडल यहां पे है, तो यहां पे हमें मिल गई है step number three, sorry step number two, an explosive up move, green exciting candle. तो स्टेप नंबर टू भी हो चुकी है। स्टेप नंबर थ्री ये है कि हमें ऑल थ्री कंपोनेंट चाहिए। Mark all three component of the zone, leg in, base and leg out. यहां पे आप देखेंगे कि ऑल थ्री कंपोनेंट हैं।
लेगिन भी है, बेस भी है, लेग आउट भी है। जैसा कि मैंने बताया कि अगर सेकंड हॉरिजॉन्टल लाइन जो भी ड्रॉ करेंगे वो H2 होगी। ये H1 थी लेकिन इसको हमने रीनेम कर दिया CMP। जैसे ये H2 है, अगर इसके बाद में अगर कोई भी हॉरिजॉन्टल लाइन और ड्रॉ करेंगे तो वो H3 होगी। अगर इसको रीनेम कर देंगे तो इसका वो नाम हो जाएगा और उसके बाद में जो भी फोर्थ हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे वो फिर वहां पे H4 होगी। बिना रेफरेंस लाइन के इनिशियली अभिषेक बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ सकती है कि ये बेसिकली देखना कैसे हो सकता है कि लोग डायरेक्टली यहां चले जाएं, लोग कहें कि ये भी तो डिमांड जोन है, बट एक्चुअल में ये करंट मार्केट प्राइस के ऊपर है। करंट मार्केट के प्राइस के ऊपर का तो मतलब ये तो चल चुका है। लाइक अगर आप इसको ये देखेंगे कि यहाँ पे आप इसको मार्क करते हैं बट प्राइस आई और चल गया। आप ये कहें कि करंट रेफरेंस लाइन ड्रॉ नहीं करें तो लॉजिकली तो देखिए यहाँ पे भी तो एक डिमांड जोन है, रैली है, बेस है, बेस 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 रैली, ये भी तो डिमांड जोन है ना यहाँ पे इस एरिया में। ये भी देखिए प्राइस आई और चल चुका है। तो ये सब के सब चल चुके हैं, ये डिमांड जोन चल चुके हैं। तो जो प्लेड आउट हो चुका उसे कंसिडर नहीं करना है। रिमेंबर हमारा जोन बिल्कुल फ्रेश होना चाहिए। फ्रेश की क्या डेफिनेशन है अभी बताने वाला हूं, पहले एक बार स्टेप समझ लें क्लियरली। स्टेप ये है, mark all three component of the zone. All three component मतलब लेगिन भी चाहिए, बेस भी चाहिए, लेग आउट भी चाहिए। अगर एक्सप्लोजिव मूव मिल गई ना तो मतलब लेग आउट तो कंपलसरी कंफर्म है, मिल चुकी है, लेग आउट तो मिल चुकी है। लेग आउट मिलने के बाद में आप देखेंगे कि बेस कैंडल भी है और बेस कैंडल के लेफ्ट हैंड साइड के अंदर में लेगिन कैंडल भी है। तो leg in base leg out all three component तो हैं। कौन सा पैटर्न है ये? यस एग्जैक्टली डीबीआर पैटर्न है, ड्रॉ बेस रैली, ये वाला पैटर्न है जो कि हम पढ़ के आए, डिमांड जोन का फर्स्ट पैटर्न। ओके, तो पैटर्न हमें मिल चुका। अब इसकी मार्किंग कैसे होगी? मार्किंग के ऊपर में हम वापस से आते हैं। मार्किंग के लिए बेसिकली हमें क्या करना है, हमें दो लाइन चाहिए। How to mark this zone. दो लाइन कौन सी होंगी? एक लाइन होगी प्रॉक्सिमल लाइन और एक होगी हमारे पास में डिस्टल लाइन।
Yes, base candle maximum हो सकती है, कोई भी इश्यू नहीं है। प्रॉक्सिमल लाइन हो गई और साथ साथ में डिस्टल लाइन होगी। अब इन दोनों लाइन की डेफिनेशन क्या होती है वो लिख देता हूं। प्रॉक्सिमल लाइन कहां प्लॉट करेंगे? Highest body of all base candle. ये दोनों की दोनों की जो लाइनों की मार्किंग है एज ऑफ नाउ हम सिर्फ और सिर्फ बेस कैंडल पे करने वाले हैं, लेग इन एंड लेग आउट पे नहीं करेंगे। Leg in and leg out की मार्किंग अलग होती है जो कि आने वाली क्लास में पढ़ेंगे, बट अभी के लिए प्रॉक्सिमल लाइन की मार्किंग होगी सिर्फ और सिर्फ बेस कैंडल पे। चाहे कितनी भी बेस कैंडल हो, सबको कंसिडर करके उनके ऊपर में मार्किंग करनी है। तो प्रॉक्सिमल लाइन का फॉर्मूला है highest body of all base candle, while distal line का फॉर्मूला है lowest wick of all base candle. इसको मैं एज इट इज कॉपी करता हूं ताकि आपको ये फॉर्मूला सामने रहे और आप इजीली आंसर कर सके। इजीली आंसर करने से पहले मैं यहाँ पे आपको एक चीज बताता हूँ। लाइक अगर इस पैटर्न की बात करें, एक सिंगल बेस कैंडल है, मान के चलिए ग्रीन कलर, ग्रीन कलर की बेस कैंडल है, चाहे ग्रीन की हो चाहे रेड की हो, हाईएस्ट बॉडी कौन सी होगी? देखिए ये बॉडी पार्ट है तो हमें पता है कि हाईएस्ट बॉडी तो ये हुई, लोवेस्ट बॉडी ये हुई। हाईएस्ट विक कौन सी है? हाईएस्ट विक ये है, लोवेस्ट विक ये है। यही तो हुआ ना फॉर्मूला। ये हाईएस्ट बॉडी, ये लोवेस्ट बॉडी, और ये हाई एंड ये लो। सिंपल कैलकुलेशन है यहाँ पे। अब हम इस chart पे इस कैलकुलेशन को समझते हैं कि अगर एक कैंडल है तो क्या होगा और मल्टीपल कैंडल है तो क्या होगा। यहाँ पे आप देखेंगे कि मल्टीपल टू कैंडल्स हैं आपके पास में, base candle number one and number two. मैं इनको नाम दे देता हूं। एड सिंबल ओपन अगर आपको करना हो chart पे तो आप वन प्रेस करें, वन प्रेस करते ही सिंबल का पॉपअप ओपन हो जाएगा। ये हो गई सेकेंड कैंडल। तो बेसिकली टू बेस कैंडल हैं। इस कैंडल को हमने रीड किया है लेगिन कैंडल, जो रेड कैंडल है इसको हमने बोला लेगिन कैंडल। Chart पे अगर कुछ भी लिखना है तो एन प्रेस करें, एन फॉर नागपुर, और ये हो गई लेग आउट कैंडल। ये दोनों की दोनों बेस कैंडल है तो इसलिए टू टाइम बेस ना लिख के सिंगल ही बेस मैं यूज में ले रहा हूं। तो leg in base and leg out, basically यही थ्री कंपोनेंट थे जिनको हम ढूंढ रहे थे जो कि हमें मिल चुके हैं। ओके, तो लेग इन बेस लेग आउट यहाँ पे हो चुका है। अब मार्किंग कैसे होगी? हमें पता है कि मार्किंग करने के लिए हमें टू लाइन्स चाहिए, that is proximal line and distal line. ये है डेफिनेशन। प्रॉक्सिमल लाइन की जो डेफिनेशन है वो है highest body of all base, और जबकि डिस्टल लाइन की डेफिनेशन है lowest wick of all base.
इन दोनों बेस कैंडल के अंदर में हाईएस्ट बॉडी कौन सी कैंडल की है, फर्स्ट या सेकंड की? यस, देखिए सेकंड जो कैंडल है ना, इस सेकंड कैंडल की यहाँ पे हाईएस्ट बॉडी है, क्योंकि हमें समझ में आ रहा है क्लियरली चार्ट को देखते के साथ ही कि फर्स्ट कैंडल की हाईएस्ट बॉडी यहाँ तक है, जबकि सेकंड कैंडल की हाईएस्ट बॉडी जो है यहाँ तक है। तो एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेते हैं और हाईएस्ट बॉडी पे प्लॉट कर देते हैं। डोजी कैंडल हो चाहे कुछ भी हो, हम इसको रीड करेंगे एज ए बेस कैंडल। अब इसके बाद में सेकंड क्या चाहिए, डिस्टल लाइन, जिसका formula lowest wick of all base. Lowest wick कौन सी कैंडल का, फर्स्ट या सेकंड? यस, फर्स्ट कैंडल जो है इसका लोवेस्ट विक है। तो वापस से एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेते हैं, शॉर्टकट भी यूज कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस एच, और इसके लोवेस्ट विक पे प्लॉट कर देते हैं। ये है डिमांड जोन आपका। आप चाहें तो अब एक काम करें, इसको प्रॉक्सिमल लाइन बोल दें, और चाहें तो आप इसका कलर जो है ग्रीन यूज में ले सकते हैं। हर बार मैं नहीं लूंगा, बट एक बार के लिए आइडेंटिफाई करने के लिए। और इस लाइन को एच फोर को हम रीड करेंगे डिस्टल लाइन, और इस पैटर्न को मैं यहाँ पे नाम दे रहा हूं डिमांड जोन वन। शॉर्टकट में आप इसे डीजेड भी बोल सकते हैं। तो ये हो गया हमारा डिमांड जोन। अब आप इसे डिलीट कर सकते हैं चाहे तो रेफरेंस लाइन को, फिर हम वापस से प्लॉट कर लेंगे अगर हमें कुछ और ढूंढना हुआ तो। तो अभी के लिए ये है हमारा डिमांड जोन। अभी देखिए काम खत्म नहीं हुआ, अभी हमें ये चेक करना है कि ये लेवल फ्रेश है या नहीं है, मतलब वैलिड है या नहीं है। क्योंकि देखिए अगर प्राइस इसको टच करके ऊपर जा चुकी होगी तो that means pending order pickup हो चुके हैं। हमें ऐसा लेवल नहीं चाहिए कि जिसमें पेंडिंग ऑर्डर पिकअप हो चुके हैं, हमें बिल्कुल ऐसा लेवल चाहिए जिसमें पेंडिंग ऑर्डर हो, प्राइस उस एरिया तक ना ही हो और हम उसका वेट कर रहे हैं, क्योंकि प्राइस जैसे आएगी तो इस बार हम भी वहां पे उस रैली को एंजॉय करना चाहते हैं, हम इसी चीज का तो वेट कर रहे हैं। तो आप लोगों को क्या करना है, ये चेक करना है कि लेवल फ्रेश है या नहीं है। और फ्रेशनेस चेक करने का रूल सिंपल है, जो आपका जोन मार्किंग है ना, इस जोन मार्किंग के अंदर में ये देखें कि लेग आउट कैंडल के बाद में, ध्यान से सुने कि लेग आउट कैंडल के बाद में कभी भी प्राइस आपकी प्रॉक्सिमल लाइन को टच ना की हो। फ्यूचर का प्राइस एक्शन कभी भी, जितनी भी ये कैंडल है इनमें से कोई भी कैंडल आपकी प्रॉक्सिमल लाइन को टच ना कर चुकी हो। अगर प्रॉक्सिमल लाइन को टच करके अगर ऊपर जा चुकी है तो इसका मतलब वो लेवल प्लेड आउट हो चुका है, उस लेवल के पेंडिंग ऑर्डर पिकअप हो चुके हैं, उस लेवल का गेम ओवर हो चुका है, हमें दोबारा उसे कंसिडर नहीं करना चाहिए। वो एक टेस्टेड लेवल है और टेस्टेड लेवल में भी कि सेकेंड टाइम भी काम कर जाए और मे भी ना भी करे। कहने का मतलब ये कि अब उस लेवल की प्रोबेबिलिटी कम हो चुकी है। हम चेक करते हैं क्या ये लेवल वैलिड है या नहीं है, फ्रेश है या टेस्टेड है। तो आप देखेंगे कि ये है प्रॉक्सिमल लाइन इस लेग आउट कैंडल के बाद में, और लेग आउट कैंडल के बाद में कभी भी प्राइस ने इसको टच नहीं किया है, अभी तक टच नहीं किया है। हम वेट ही कर रहे हैं कि इसमें हमें एंट्री मिल जाए और हम बाई कर लें इसे, हम इस चीज का वेट कर रहे हैं। वापस से रिपीट कर रहा हूं कि जो प्रॉक्सिमल लाइन है आपकी after leg out candle, leg out candle कौन सी है, ये वाली। अब इस लेग आउट कैंडल के बाद में प्राइस ने कभी भी प्रॉक्सिमल लाइन को टच नहीं किया हो। मान के चलिए कि ये कैंडल, ये बेस कैंडल डाउन आई और इसने इसको टच कर दिया और फिर प्राइस ऊपर चली गई, तो मतलब ये लेवल टेस्टेड हो चुका है, इसे हम कंसिडर नहीं करेंगे। हो सकता है कि सेकेंड टाइम प्राइस और डाउन आई जोन में, मतलब और डीप तक आए, क्योंकि ऐसा नहीं है ना कि सिर्फ इसी एरिया के ऊपर में ही पेंडिंग ऑर्डर है। हमें पता है कि इंस्टीट्यूशंस की रेंज तो इस पूरे एरिया में है, प्रॉक्सिमल से लेकर डिस्टल के बीच में, तो इस पूरे एरिया में ऑर्डर है। तो हो सकता है कि अभी कुछ ही ऑर्डर पिकअप हुए हों, जरूरी नहीं है ना कि सभी के सभी ऑर्डर पिकअप हो गए हों, बट हाँ एक चीज कंफर्म है कि कुछ तो पिकअप हुए हैं। एंड रिमेंबर कि यहाँ पे जहां से प्राइस के अंदर में एक जंप आया है, ये प्राइस का ओरिजिन है, बॉटम भी प्राइस का ओरिजिन है, यहां से काफी सारे पेंडिंग ऑर्डर पिकअप हो चुके हैं। एंड हो सकता है कि यहाँ पे बहुत सारे जो Demand Supply ट्रेडर हैं, जो बड़े प्रोफेशनल ट्रेडर, उन्होंने भी अपने ऑर्डर लगा रखे हों फर्स्ट टाइम के लिए, उनके ऑर्डर भी पिकअप हो चुके हों। तो बेसिकली क्या होगा कि सेकेंड टाइम प्राइस चल चुक, चल सकती है, लेकिन उसकी प्रोबेबिलिटी कम होगी। अगर फर्स्ट टाइम प्रोबेबिलिटी 90% है तो सेकंड परसेंट हो सकता है सेकंड टाइम 60% या 70% हो, और थर्ड टाइम हो सकता है कि 30% या 40% हो। तो बेसिकली हमें एक ऐसा प्रोबेबिलिटी का गेम खेलना है जिसमें हमारे फेवर के अंदर में नंबर ज्यादा हो। तो हम टेस्टेड लेवल को कभी भी कंसिडर नहीं करेंगे। तो यहां पे आप देख रहे हैं कि ये लेवल फ्रेश है। अब देखिए प्राइस यहां से डाउन आई थी, अगर यहां से ये डाउन आते आते इसको टच कर जाते हैं ना, तो हम ये कहते हैं कि ये लेवल टेस्टेड हो चुका है, कि ये लेवल जो है ना वो टेस्टेड हो चुका है।
बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, टेस्टेड नहीं हुआ तो मतलब ऑर्डर पिकअप नहीं हुए हैं, टेस्टेड हो जाता तो मतलब ऑर्डर पिकअप हो चुके हैं। बट एज ऑफ नाउ ये बिल्कुल फ्रेश है। हम वेट कर रहे हैं कि प्राइस इस एरिया में आए और हम बाई कर लें। ओके, तो ये हो गया हमारा डिमांड जोन फर्स्ट। अब मान के चलिए कि हमें एक डिमांड जोन और मार्क करना हो। इस डिमांड जोन का हम वेट कर रहे हैं कि यहाँ पे प्राइस आएगी और आने के बाद में ऊपर जाएगी, ऐसी हमारी एक्सपेक्टेशन हो सकता है चल भी जाए, हो सकता है ना भी चले, वो डिपेंड करेगा ये जोन कितना पावरफुल है। एज ऑफ नाउ तो एक अच्छी मूव दिख रही है, पावरफुल ही दिख रहा है, तो चलना चाहिए। नहीं, कोई जरूरी नहीं है डिमांड जोन में प्राइस आएगी अंकुर, ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है। मैंने बताया ना, किसी को भी नहीं रोक सकते बाइंग और सेलिंग करने से, कि यहाँ पे कल ही इंस्टीट्यूशन फ्रेश बाइंग कर दें और अगर फ्रेश बाइंग करते हैं तो क्या पता यहाँ से ही एक ड्रॉप बेस रैली नया डिमांड जोन बन जाए, और क्या पता कल ही फ्रेश सेलिंग कर दें तो ड्रॉप बेस ड्रॉप एक नया सप्लाई जोन बन जाए। किसी को भी नहीं रोक सकते, डेटा है उस डेटा के ऊपर में ही काम किया जा सकता है। 50-50% के तुक्के लगाने से कि हम चाहें कि यहाँ तक तो आएगी ही आएगी तो इसलिए सेल कर दें, ऐसा कभी भी ना करें। ऐसा जरूरी नहीं है कि यहाँ तक प्राइस आएगी ही आएगी। इस एक्सपेक्टेशन पे काम नहीं करना है कि यहाँ से तक आएगी तो यहाँ तक सेल कर दे और फिर बाई कर लेंगे। यस, ये एक डेली चार्ट है, D L Y, D L Y मतलब डेली। यहाँ पे स्क्रिप्ट का नाम लिखा हुआ, दैट मींस AU बैंक है, एनएससी का है, स्क्रिप्ट कोड भी लिखा हुआ। ये सब चीजें कॉमन है। टाइम फ्रेम कोई भी हो सकता है, steps, marking, proximal line, distal line, इन सब की डेफिनेशन सेम रहेगी, चाहे कोई भी टाइम फ्रेम क्यों ना हो। जो कुछ भी हमने मार्क किया उसमें अभी तक कुछ भी चेंज नहीं होंगे। मंतोष, आप अपना क्वेश्चन क्विकली पेस्ट कर दें एक बार, अगर कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो। लेग आउट का विक डिस्टल से स्टार्ट, इसका विक डिस्टल लाइन से, हाँ तो हो सकता है उसमें क्या प्रॉब्लम है। लेग आउट के बाद में देखना है कि फ्रेश है या नहीं, लेग आउट के बाद में देखना है। ओके, मैंने चैट डिसेबल कर दी है ताकि मैं जो आपको समझाना चाह रहा हूं सिर्फ उस पर फोकस करें, अननेसेसरी के क्वेश्चन को बिल्कुल साइड में रखते हैं। ओके, तो ये बेसिकली हो गया demand zone. Leg out candle के विक डाउन हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने बताया अभी सिर्फ इतनी मार्किंग सीखें। लेग इन कैंडल की विक इससे डाउन हो गई तो मार्किंग कैसे होगी, लेग आउट कैंडल की विक इससे डाउन होगी तो मार्किंग कैसे होगी, ये हम बाद में पढ़ेंगे। एक बार पहले इस पे तो प्रैक्टिस कर लें। ये थ्री स्टेप्स ही क्लियर नहीं है बहुत सारे लोगों को, तो इनसे आगे एडवांस अभी कैसे बता दूं जो कल पढ़ाने वाला हूं।
एक बार पहले इस पे प्रैक्टिस होगी, इस पे होमवर्क होगा, वो होमवर्क मेंटर चेक करेंगे, वो मुझे फीडबैक देंगे कि कितने लोगों के कैसे आंसर हैं, ताकि उस डेटा के ऊपर में मैं काम करके आप लोगों को एक बेटर चीज डिलीवर कर सकूं। ओके, तो ये है हमारा डिमांड जोन, डिमांड जोन वन। अब मान के चलिए कि हमें एक सेकेंड डिमांड जोन ढूंढना हो। फर्स्ट क्वेश्चन ये कि सेकंड डिमांड जोन क्यों ढूंढेंगे जब मिल ही गया तो? बिल्कुल सही है, नहीं ढूंढेंगे, बट एक बार के लिए मैं मार्किंग सिखा रहा हूं कि अगर ढूंढना हो तो क्या करें, कि सेकंड डिमांड जोन ढूंढना हो तो। देखिए हम यहां तक देख चुके हैं, तो अब और देखना, और देखने का रूल यही है कि एक रेफरेंस लाइन लीजिए, एक बार के लिए इसे ही रेफरेंस लाइन मान लेते हैं। यहां के बाद में लेफ्ट हैंड साइड में देखें तो प्राइस एक्शन यहां से स्टार्ट है, यहां पे कोई भी ग्रीन एक्साइटिंग कैंडल नहीं है, तो रेफरेंस लाइन यहां ड्रॉ कर देते हैं। अब इस लाइन के ऊपर नहीं जाएंगे, लाइक आप ये सोचें कि ये एक ड्रॉप बेस रैली फॉर्मेशन है, इसको कंसीडर कर लें, या फिर आप ये सोचें कि ये एक rally base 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 और रैली फॉर्मेशन है, इसको कंसीडर कर लें। ये देखिए सब चल चुके हैं, इसकी मार्किंग कुछ इस टाइप से होनी थी, प्राइस आई और इमीडिएटली मूव भी कर गई वापस से, तो ये प्लेड आउट हो चुके हैं। प्राइस एक्शन नेक्स्ट स्टार्ट है यहां से, अगर धीरे धीरे लेफ्ट हैंड साइड में आ रहे हैं तो प्राइस एक्शन यहां से स्टार्ट है। और आप यहां पे देखेंगे कि यहां पे एक ग्रीन कैंडल है जो कि हमें चाहिए, यहां पे बेस कैंडल है जो कि थ्री बेस कैंडल है, वन टू थ्री, और यहां पे एक लेगिन कैंडल भी है, क्योंकि लेगिन एंड लेग आउट दोनों एक्साइटिंग ही हैं जो कि हैं। बेस कैंडल कितनी भी हो सकती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें, हमारे पास में यहाँ पे थ्री बेस कैंडल है। तो बेसिकली ये फॉर्मेशन हुआ drop base base rally. Demand zone का रिवर्सल पैटर्न है जो पहले डिस्कस किया वही पैटर्न है सेम। अब इसकी मार्किंग करनी है तो वापस से हमें दोनों वही लाइनें चाहिए, proximal line and distal line, जिनका फॉर्मूला है ये। चैट इनेबल कर दी है, सिर्फ क्वेश्चन का आंसर करें। यहां पे आप देखेंगे कि थ्री बेस कैंडल है। अब आप मुझे बताएं कि प्रॉक्सिमल लाइन कौन सी कैंडल पे होगी? यस, थर्ड कैंडल पे प्रॉक्सिमल लाइन होगी, क्योंकि इन ऑल थ्री कैंडल के अंदर में थर्ड कैंडल की ही हाईएस्ट बॉडी लग रही है। तो एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करते हैं और यहाँ पे प्लॉट कर देते हैं। दैट मीन्स ये हो गई हमारी प्रॉक्सिमल लाइन। डिस्टल लाइन कौन सी कैंडल पे होगी?
इस डिस्टल लाइन होगी फर्स्ट कैंडल पे, क्योंकि फर्स्ट कैंडल का ही लोवेस्ट वीक है। इसका लोवेस्ट वीक यहां तक है, इसका यहां तक है, लेकिन इस कैंडल का लोवेस्ट वीक यहां तक है। तो basically in all three base candle में one two and three, in all three base candle में हाईएस्ट बॉडी जो है वो थर्ड कैंडल की है और लोवेस्ट वीक जो है वो फर्स्ट कैंडल का है। तो इसे हम रीनेम कर देते हैं। अब देखिए प्रॉक्सिमल लाइन आप एक बार Chart पे नाम दे चुके हैं लाइन का, तो वापस सेम नाम नहीं दे सकते। तो या तो प्रॉक्सिमल लाइन वन कीजिए या फिर हम इसे शॉर्ट में पीएल बोल देते हैं, पीएल टू लिख देते हैं। कलर भी चेंज कर देते हैं साथ ही साथ इसका। डिस्टल लाइन पे डबल क्लिक कर रहा हूं, एच सिक्स को नाम दे रहा हूं D L two, that means distal line two. Thickness को टू किया है, कलर को ब्लैक से ग्रीन किया है and apply. P L two and D L two, और इन दोनों की कॉम्बिनेशन से हमारे पास में बना है डिमांड जोन टू। अभी नेक्स्ट स्टेप ये है कि ये चेक करना है कि ये लेवल फ्रेश है या टेस्टेड है। अगेन सेम रूल, अभी बाई नहीं करना सचिन, बिल्कुल नहीं करना भाई, मैंने बोला ही नहीं है बाई करने के लिए। एंट्री स्टॉप लॉस का मैंने डिस्कशन ही नहीं किया अभी। आरती फर्स्ट क्वेश्चन में ही फर्स्ट क्लास में मैंने बोला था कि निफ्टी हो, बैंक निफ्टी हो, चाहे कोई भी ग्लोबल मार्केट क्यों ना हो, हर जगह अप्लीकेबल होगी। एक बार ये चीज मैं कंप्लीट कर दूं, मैं गारंटी के साथ में बोल रहा हूं कि इसके बाद में हम बैंक निफ्टी और निफ्टी ही डिस्कस करेंगे। ओके, तो ये हो गया हमारे पास में डिमांड जोन सेकंड, जिसके अंदर में प्रॉक्सिमल लाइन, डिस्टल लाइन। अब चेक ये करना है कि ये लेवल फ्रेश है या नहीं है। वो चेक करने के लिए हमें पता है कि ये चेक करना है कि इस लेग आउट कैंडल के बाद में कभी भी फ्यूचर में प्राइस हमारी प्रॉक्सिमल लाइन को टच ना करे। आप देखेंगे कि यहां तक कहीं भी टच नहीं कर रखा। और डाउन जाते हैं और लेफ्ट एंड राइट जाते हैं, कंप्लीटली लेफ्ट टू राइट आ चुके हैं, अभी तक भी कहीं पे भी टच नहीं किया। दैट मीन्स ये भी एक वैलिड डिमांड जोन है। रेफरेंस लाइन को डिलीट कर देते हैं। तो बेसिकली ये हो गया डिमांड जोन वन और ये हो गया डिमांड जोन टू, जो कि दोनों के दोनों वैलिड हैं। ये है इसकी डेफिनेशन प्रॉक्सिमल लाइन की एंड डिस्टल लाइन की। ओके, अब हम बात करते हैं सप्लाई जोन मार्किंग की, फिर उसके बाद में हम आएंगे दूसरे एग्जांपल पे। देखिए कोई भी टाइम फ्रेम हो सकता है, सब के अंदर में सब चीजें काम करेंगे बिल्कुल ऐसी की ऐसी। प्रॉक्सिमल लाइन, डिस्टल लाइन, इनको डिफ्रेंशिएट कैसे करें, ये सब चीजें पढ़ेंगे। डोंट वरी, अभी जितना पढ़ा सिर्फ और सिर्फ उस पर फोकस करें।
Steps in identifying supply zone. देखिए मैं टाइम बचाने के लिए क्या कर रहा हूं, कॉपी पेस्ट काम में लूंगा बिकॉज इजीली समझ में आएंगी चीजें और हम प्रैक्टिकल चीजों पे ज्यादा वर्कआउट करेंगे as compare to the theory part, theory part. और यहाँ पे आप देखेंगे कि step first as it is है। Start from current market price on the chart and mark a horizontal line at CMP. Step first हमने ऑलरेडी कर रखी है। चैट वापस से मैंने डिसेबल कर दिया क्योंकि विकास को ऐसा लगता है कि टाटा स्टील में सप्लाई जोन नहीं मिला तो मे बी कि कल मार्केट ओपन नहीं होगा। अब देखिए करंट मार्केट प्राइस के ऊपर मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क कर दी है। अब इसके बाद में रूल क्या है, अगेन स्टेप नंबर टू, यहां पे मैंने लिखा लुक लेफ्ट एंड डाउन। इस बार स्टेप नंबर टू क्या होगी, look left and up until you find an explosive drop या फिर डाउन मूव, और ब्रैकेट में लिख रहा हूं red exciting candle. Okay, look left and up देखना है। पहले हम डाउन देख रहे थे डिमांड जोन में। देखिए demand zone always current market price के डाउन साइड में ही होगा क्योंकि डाउन डिमांड हमेशा डाउन साइड में ही क्रिएट होती है, तभी तो प्राइस अप आई है। और supply zone always current market price के अप साइड में होगा बिकॉज तभी तो वहां से प्राइस डाउन आई है, सप्लाई क्रिएट हुई तभी वहां से प्राइस में सेलिंग प्रेशर आया और अभी प्राइस तभी उसी वजह से डाउन लेवल पे ट्रेड कर रही है। तो look left and up until you find an explosive down move. इस बार लेफ्ट ही देखेंगे, बस अप साइड में देखेंगे। तो लेफ्ट से देखना स्टार्ट करते हैं और अप साइड में चलते हैं। आप देखेंगे कि डाउन मूव हमें बहुत जल्दी मिल गई यहाँ पे ही। इस बार एक्सप्लोसिव रेड कैंडल मिल गई है। Step number three as it is है, तो कॉपी पेस्ट कर रहा हूं वापस से। Mark all three component of the zone, leg in, base and leg out. All three component क्या है? यस, लेग आउट तो कंफर्म हो चुकी है। देखिए जैसे ही एक्सप्लोसिव ग्रीन कैंडल मिल रही थी तो डिमांड जोन की लेग आउट कंफर्म हो गई थी, तो वैसे ही एक्सप्लोसिव अगर ड्रॉप मिल रहा है तो सप्लाई जोन की भी यहाँ पे लेग आउट कैंडल जो है वो कंफर्म हो गई है। अब बात करते हैं लेगिन और बेस की। क्या लेगिन और बेस है? यस, देखिए लेगिन कैंडल भी है ग्रीन, बेस कैंडल भी है। ये हो गई है लेगिन कैंडल।
और ये है हमारे पास में बेस कैंडल और ये है हमारे पास में लेग आउट कैंडल। मतलब ऑल थ्री कंपोनेंट हमें मिल चुके हैं, leg in, base and leg out. अब देखिए इसके लिए फॉर्मूला क्या है, यहां से as it is copy paste, how to mark this zone, क्योंकि देखिए अगेन हमें प्रॉक्सिमल और डिस्टल चाहिए, बस फॉर्मूला में माइनर चेंजेस होंगे। और माइनर चेंजेस क्या हैं, हाईएस्ट जो है इसको मैं रिप्लेस कर रहा हूं लोवेस्ट से, और डिस्टल लाइन में जो लोवेस्ट है इसको रिप्लेस कर रहा हूं हाईएस्ट से, मतलब हाईएस्ट को लोवेस्ट से और लोवेस्ट को हाईएस्ट से, बस यही चेंजेस हैं। बाकी देखिए ऑलमोस्ट सब कुछ सिमिलर रखा। स्टेप वन और स्टेप थ्री तो एज इट इज है। स्टेप टू में चेंजेस हुए हैं, वो चेंजेस ये हुए हैं कि जहां पे डाउन साइड में देख रहे थे बस अप साइड में देख रहे हैं, और जहां पे ग्रीन कैंडल आइडेंटिफाई कर रहे थे वहां पे रेड कैंडल आइडेंटिफाई कर रहे हैं, बिकॉज क्योंकि सप्लाई जोन ढूंढने वाले हैं। Proximal line distal line again चाहिए, सेम मार्किंग होगी बेस कैंडल पे ही, बस फॉर्मूला में थोड़े से चेंजेस हैं। चेंजेस ये हैं कि प्रॉक्सिमल लाइन का फॉर्मूला जो हाईएस्ट बॉडी था वो हो गया लोवेस्ट बॉडी, और डिस्टल लाइन का जो फॉर्मूला लोवेस्ट बॉडी था वो हो गया हाईएस्ट बॉडी। तो इस फॉर्मूला को मैं एज इट इज कॉपी कर रहा हूं एंड यहाँ पे पेस्ट कर दिया। ये है फॉर्मूला यहाँ पे। अब देखिए आप देखेंगे कि यहाँ पे हमारे पास में एक ही बेस कैंडल है, सिंगल बेस कैंडल है, तो जो भी मार्किंग होगी इसी बेस कैंडल के ऊपर में होगी, सिंगल बेस कैंडल पे। अगर टू थ्री फोर होती तो सबको कंसीडर करते, बट एज ऑफ नाउ है ही एक सिंगल बेस कैंडल। तो मार्किंग के लिए हम क्या करने वाले हैं, highest body distal line, lowest sorry highest wick distal line और लोवेस्ट बॉडी प्रॉक्सिमल लाइन। सबसे पहले प्रॉक्सिमल लाइन, लोवेस्ट बॉडी, इस कैंडल की लोवेस्ट बॉडी यहां पे है, तो एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेते हैं और लोवेस्ट बॉडी पे प्लॉट कर देते हैं। डन। अब बात करते हैं डिस्टल लाइन की। डिस्टल लाइन का फॉर्मूला है highest wick of all base candle. Highest wick लेते हैं, ये रही हाईएस्ट विक और यहां पे रख देते हैं डिस्टल लाइन। एच सिक्स को नाम देने वाले हैं पी एल थ्री। थिकनेस हल्की सी बढ़ा देते हैं और कलर इस बार दे देते हैं रेड। D L three, ओके, अब ये हो गया हमारे पास में सप्लाई जोन वन। इस टाइप से सप्लाई जोन को आइडेंटिफाई करना है। वापस से रिपीट कर रहा हूं, स्टेप हमने क्या किया है, करंट मार्केट प्राइस पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन लगाना है, जो डिमांड जोन में थी सेम स्टेप है। Look left and and up until you find an explosive down move, that is red exciting candle. Red exciting candle के लिए हमने अपसाइड में देखा और हमें रेड एक्साइटिंग कैंडल मिल भी गई। Step three as it is common है डिमांड और सप्लाई दोनों केस में। ऑल थ्री कंपोनेंट ढूंढने, बिकॉज हमें पता है कि एक जोन कंप्लीट तभी होगा जब उसके अंदर में leg in, base and leg out, ये ऑल थ्री कंपोनेंट हमें मिले। तो हमें यहाँ पे ऑल थ्री कंपोनेंट भी मिल चुके हैं, leg in, base and leg out. अब हमें मार्किंग करनी है। अगेन मार्किंग के लिए हमें प्रॉक्सिमल लाइन और डिस्टल लाइन चाहिए। इनका फॉर्मूला है यहाँ पे, प्रॉक्सिमल लाइन का फॉर्मूला है lowest body of all base candle, ये है लोवेस्ट बॉडी, और डिस्टल लाइन का फॉर्मूला है highest wick of all base candle, तो ये है यहाँ पे हाईएस्ट विक। तो ये हो गया हमारे पास में सप्लाई जोन। अब हम बात करते हैं सेकंड सप्लाई जोन की। एक सप्लाई जोन और ढूंढ लेते हैं ऐसे ही प्रैक्टिस के लिए। तो एक और सप्लाई जोन ढूंढना है तो देखिए यहां तक तो देख चुके हैं, यहां पे एक रेफरेंस लाइन लेते हैं, इसी को कंसिडर कर लेते हैं और ये देखते हैं कि नेक्स्ट प्राइस एक्शन कहां से स्टार्ट है। नेक्स्ट प्राइस एक्शन अगर इसी के साथ में बैक साइड में जा रहे हैं तो यहां से स्टार्ट है। अगेन देखिए हमें एक ड्रॉप मिल चुकी है जो कि रेड कलर में है। अब आप लोग मुझे यहाँ पे बताइए क्या ऑल थ्री कंपोनेंट हैं यहाँ पे? यस, यहाँ पे कितनी बेस कैंडल है? Yes, as of now rule के अकॉर्डिंगली यहाँ पे थ्री बेस कैंडल, और अभी सिर्फ रूल पे ही स्ट्रिक्ट रहते हैं, ये अजम्पशन नहीं लगाते हैं कि इसमें कोई खास मूव नहीं है तो इसको एक्साइटिंग नहीं मानेंगे, क्योंकि इससे बड़ी बेस कैंडल तो यही दिख रही है, तो इसको हम कैसे एक्साइटिंग बोल दें, कैसे बोल दें कि इसमें सेलिंग प्रेशर है। बट एज पर रूल इसका बॉडी पार्ट ज्यादा है तो इसको हम लेगिन कैंडल कंसिडर कर रहे हैं, इसको लेगिन कैंडल कंसिडर कर रहे हैं। ये बेस कैंडल है, ये भी बेस कैंडल है, ये भी बेस कैंडल है, और ये यहाँ पे लेग आउट कैंडल है। तो leg in, base, leg out, all three component हमारे पास में है। पैटर्न का नाम है DBD pattern, drop base drop pattern, supply zone का कंटिन्यूअस पैटर्न है ये।
अब आप लोग बताइए यहाँ पे प्रॉक्सिमल लाइन कौन सी कैंडल पे होगी? ओके, फर्स्ट और सेकंड में कंफ्यूजन है कि लोवेस्ट बॉडी किसकी है, तो एक काम करते हैं, टी प्रेस करते हैं और कैंडल की प्रॉपर्टी चेक कर लेते हैं। टी प्रेस किया, कैंडल पे क्लिक करते हैं, इस कैंडल का देखिए ये लोअर बॉडी है, रेड कैंडल है तो मतलब ये क्लोज है, तो क्लोजिंग प्राइस क्या है इसकी? 1223.10, मतलब 1223.10। ये ग्रीन कैंडल है तो इसका ओपन देखेंगे क्योंकि लोअर बॉडी है ना, और इसका ओपन क्या है 1223.05, तो मतलब यहाँ पे सेकंड कैंडल जो है इसकी लोवेस्ट बॉडी है, क्योंकि इसका ओपन थोड़ा सा लोअर है ना, चाहे फाइव पैसे हो भले ही, लेकिन इसका ओपन लोअर है। कुछ भी हालांकि फर्क नहीं पड़ेगा, बट एज पर रूल हम मार्किंग अगर करेंगे तो सेकंड कैंडल पे लोवेस्ट बॉडी होगी। एक हॉरिजॉन्टल लाइन पिक करते हैं और ये हो गई लोवेस्ट बॉडी। अब बात करते हैं डिस्टल लाइन की। डिस्टल लाइन का formula highest wick of whole base candle, कौन सी बेस कैंडल पे आएगी? यस, डिस्टल लाइन आएगी थर्ड बेस कैंडल पे क्योंकि इसकी हाईएस्ट विक है। अगेन कैंडल पे क्लिक करते हैं, उसके लिए टी प्रेस करना पड़ेगा, डबल क्लिक PL4 और ये हो गई हमारी DL4, और इसको हम नाम दे देते हैं सप्लाई जोन सेकंड। अब दो सप्लाई जोन है, स्टेप बाकी ये है कि ये चेक करना है कि क्या ये दोनों वैलिड तो है, क्या फ्रेश तो है। बिल्कुल सेम रूल रहेगा। सेम रूल क्या है, आपको ये देखना है कि लेग आउट कैंडल के बाद में कभी भी प्राइस ने प्रॉक्सिमल लाइन को टच नहीं किया हो। आप देखेंगे कि ये तो है लेग आउट कैंडल और इसके बाद में क्या कभी प्राइस ने प्रॉक्सिमल लाइन को टच किया है? नहीं। देखिए अगर प्राइस यहां से कुछ इस टाइप से जाते हुए इसको टच कर जाती और फिर डाउन आ जाती तो हम ये कहते हैं कि ये ऑर्डर टेस्टेड हो चुका है, ये लेवल टेस्टेड हो चुका है, पेंडिंग ऑर्डर पिकअप हो चुके हैं। बट अभी ऐसा कुछ भी नहीं है तो ये लेवल बिल्कुल फ्रेश है।
अब हम बात करते हैं इस लेवल की। अगेन सेम रूल है, ये है लेग आउट कैंडल। क्या इसके बाद में कभी प्रॉक्सिमल लाइन को प्राइस ने टच किया? नहीं। मान के चलिए कि ये बेस कैंडल ऊपर जाते जाते यहां तक विक बना देती, लेट्स सपोज, तो हम ये कहते हैं कि ये प्रॉक्सिमल लाइन टेस्ट हो चुकी है इस एरिया को। अब ये एरिया टेस्टेड है, हमें कंसिडर नहीं करना चाहिए, चाहे ये थोड़ा सा ही टेस्टेड क्यों ना हो। पेंडिंग ऑर्डर पिकअप हो चुके हैं, अब इसके चलने की प्रोबेबिलिटी कम है, तो हम ऐसे किसी भी लेवल पे नहीं खेलने वाले जिसकी चलने की प्रोबेबिलिटी कम हो। तो एज ऑफ नाउ दोनों के दोनों एरिया हमारे पास में बिल्कुल फ्रेश है। इस दीपाली वापस से एक्सप्लेन कर देता हूं, यहां पे ध्यान से सुने कि लेग आउट कैंडल के बाद में, यह है लेग आउट कैंडल, इसके बाद में कभी भी प्राइस ने प्रॉक्सिमल लाइन को टच नहीं किया हो। ये प्रॉक्सिमल लाइन है, आप देखेंगे कि प्राइस ने कभी भी टच नहीं किया है, क्लियरली है यहाँ पे। मान के चलिए यहाँ पे कैंडल बनते बनते, जैसे कैंडल यहाँ पे बन गई, यहाँ पे बन गई, बनते बनते इसको टच कर जाती और फिर डाउन आ जाती, तो हम ये कहते हैं कि ये एरिया फ्रेश नहीं रहा। यहाँ पे प्रॉक्सिमल लाइन को प्राइस ने हिट किया, पेंडिंग ऑर्डर पिकअप हुए, अब डाउन आ चुका है, तो ये एरिया टेस्टेड है, एक बार चल चुका है, दूसरी बार चलने की प्रोबेबिलिटी कम है। टेस्टेड एरिया को हमें दोबारा से ट्राई नहीं करना चाहिए। सिमिलरली इस एरिया के अंदर में भी लेग आउट कैंडल के बाद में कभी भी प्राइस नहीं आई है, तो अगर कभी भी प्राइस नहीं आई है दैट मीन्स ये एरिया भी अभी बिल्कुल फ्रेश है। तो हमें फ्रेश एरिया को कंसीडर करते हुए ये बोल सकते हैं कि ये एक वैलिड supply जोन है। इस टाइप से आप लोगों को डिमांड जोन और supply जोन आइडेंटिफाई करने हैं। सिंपल स्टेप्स हैं इनकी, एक बार रिकॉर्डिंग देखेंगे, आज जो होमवर्क दूंगा उस पर जैसे ही करेंगे क्लियर हो जाएगा। ओके, अब होमवर्क का रूल सुनिए, एग्जाम्पल और डिस्कस करेंगे, उससे पहले रूल बता देता हूं मैं अभी से। रूल ये है कि इमीडिएटली जैसे ही क्लास खत्म होगी, पहले मेंटर ऐड होंगे ग्रुप पे, मेंटर का नंबर शेयर कर दिया जाएगा, सभी लोग मेंटर का नंबर सेव कर लें। होमवर्क सिर्फ और सिर्फ मेंटर को ही सेंड करना है। आप लोग सोचें कि मुझे सेंड करें, सूरज सर को सेंड करें, देखिए इतना रस रहता प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, इसीलिए इस सिस्टम को बहुत अच्छे तरीके से एक सबको बेटर सर्विस मिल मिल सके, इसीलिए टीम को एक्सपेंड किया जा रहा है। क्योंकि दिन भर मुझे अकेले को थ्री थाउजेंड, फोर थाउजेंड मैसेजेस हो जाते हैं, वो पॉसिबल नहीं है ना कि दिन भर कि हम दिन भर मैसेज ही पढ़ते रहे। नाइट में जैसे ही टाइम अलाउ करता है तो हम उनको पढ़ते हैं, रीड करते हैं, बट एक साथ में सारे मैसेज खत्म नहीं हो सकते और डेफिनेटली आपकी लेवल की मार्किंग है तो चेक करने में भी टाइम लगेगा, इसलिए डिस्ट्रीब्यूशन जरूरी है। रिमेंबर, जो नॉलेज हमें है वही नॉलेज मेंटर को है। मेंटर ऐसे नहीं है कि कहीं से भी हमने नॉर्मली हायर किया किसी भी पर्सन को और मेंटर बना दिया। दे आर वेल एक्सपीरियंस्ड. जो भी GTF का मेंटर है बिल्कुल कंप्लीटली हमारी तरह से एक्सपीरियंस्ड है।
जो थ्योरी हमें पता है वही थ्योरी उनको पता है, एंड एटलीस्ट वो फोर टू फाइव ईयर से हमारे साथ में कनेक्टेड है, तब जाके उनको मेंटर बनाया। तो मेंटर मान के चलिए, अगर आप मेंटर से कोई चीज पूछ रहे हैं दैट मीन्स आप डायरेक्टली अरुण या सूरज से ही पूछ रहे हैं। हाँ, आपका जब लेवल बहुत ज्यादा प्रो हो जाएगा, जब चीजें आप कुछ आउटस्टैंडिंग कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि वाकई में आपने बहुत कुछ अचीव किया है और आपके ट्रेड बहुत अच्छी चल रही है, सब चीजें बहुत बेटर तरीके से आप कर रहे हैं, तब आप शेयर करें कि सर मेरे अकॉर्डिंगली इस स्टॉक्स में मुझे ऐसे ऐसे लग रहा है, ऐसे ऐसे लग रहा है। हमें भी खुशी होगी आपका लेवल पता करने में कि आपने क्या क्या चीजें सीखी हैं। लाइक बहुत सारे ओल्ड स्टूडेंट्स हैं जिनका लेवल इतना प्रो है, कंटिन्यूसली ट्रेड कर रहे हैं, वो बहुत अच्छा प्रॉफिट बना रहे हैं और वो डायरेक्टली शेयर करते हैं, मेंटर को भी शेयर करते हैं, हमें भी शेयर करते हैं। उससे क्या है कि चीजें इजीली आंसर हो जाती हैं, तो इसलिए मेंटर को सेंड करें। वन मोर थिंग, कोई भी मोबाइल से क्लिक नहीं करेगा। लाइक मोबाइल से आप सोचें स्क्रीन को कैप्चर करें और सेंड कर दें, किसी को भी समझ में नहीं आएगी वो। सिर्फ और सिर्फ चैट का प्रॉपर स्क्रीनशॉट लेंगे, या तो स्नैपिंग टूल के थ्रू, जैसे यहां से है, इसको कैप्चर करें इस एरिया को पूरे को, और control plus C and control plus V के साथ में डायरेक्टली टेलीग्राम पे पोस्ट कर दें। सब के सब लोग टेलीग्राम के ऊपर में, टेलीग्राम की जो डेस्कटॉप ऐप है वो लैपटॉप या फिर जो भी आप सिस्टम यूज करें उसमें इंस्टॉल कर लें और वहां पे इसको पेस्ट कर दें। पेस्ट करते टाइम दो ऑप्शन आएंगे, कंप्रेस्ड करके भेजना चाहते हैं ओरिजिनल क्वालिटी में। ऑलवेज ओरिजिनल क्वालिटी में ही सेंड करें ताकि क्लियर चार्ट की पिक्चर मेंटर तक पहुंचे। मोबाइल से कोई भी पिक्चर आएगी, मेंटर को क्लियरली इंस्ट्रक्शन है कि किसी का भी आंसर ना करें मोबाइल से पिक्चर का, क्योंकि वो समझ में नहीं आती है प्रॉपरली। स्क्रीनशॉट लेने के और भी तरीके हैं, कमांड के साथ में प्रिंट स्क्रीन भी यूज कर सकते हैं, या फिर चाहे तो आप चार्ट को भी सेव कर सकते हैं। चार्ट पे राइट क्लिक करेंगे तो देखिए सेव चार्ट टू इमेज, ये एक ऑप्शन है, शिफ्ट प्लस सी, ये इमेज आपके सिस्टम में सेव हो जाएगी, फिर आप वहां से भी सेंड कर सकते हैं। आप एक फोल्डर बनाते रहिए अपने सिस्टम में कि आपने जो जो स्टडीज कर रहे हैं उनके ऊपर में कि क्या क्या चीजें आप रिसर्च शेयर कर रहे हैं। एंड वन मोर थिंग कि कोई भी ग्रुप पे शेयर नहीं करेगा, सब के सब लोग मेंटर को ही शेयर करें, क्योंकि ग्रुप पे शेयर किया वहां पे मेंटर ने एक को गाइड कर दिया तो सभी को ये हो जाएगा ना कि हाँ ठीक है यही मार्किंग है, अब क्या जरूरी है कि मार्क करना और फिर भेजना। मैं चाहता हूं कि हर एक सिंगल पर्सन होमवर्क करे। ध्यान रहे कि हम इन चीजों को बहुत क्लियरली मॉनिटर करते हैं, बहुत अच्छे से मॉनिटर करते हैं कि कौन सा ग्रुप कैसा परफॉर्म कर रहा है, कौन से ग्रुप के ऊपर में लोग कितना अच्छा कर रहे हैं या फिर टाइम पास कर रहे हैं या फिर सिर्फ बातें कर रहे हैं।
ग्रुप इनेबल हो जाएगा आज। ग्रुप इनेबल होने के बाद में इंट्रोडक्शन करें, बहुत अच्छी बात है, एक दूसरे से इंट्रोड्यूस हो, बट वहां पे चीजें सिर्फ काम की डिस्कस करें, बिकॉज क्या होगा अननेसेसरी वहां पे आप दिन भर इतनी चैट कर देंगे कि कुछ भी मैसेजेस भेजे जा रहे हैं, भेजे जा रहे हैं, कोई न्यूज का भेज रहे हैं, कोई कुछ और भेज रहे हैं। तो बेसिकली क्या होगा कि आप ही के ग्रुप में से बहुत सारे लोग होंगे जो कि बोलेंगे कि सर अननेसेसरी का डिस्टर्बेंस हो रहा है, और उनका बोलना बिल्कुल सही भी है, क्योंकि फाइव मिनट के लिए भी कोई बंदा इधर उधर होगा ना तो वापस आएगा तो देखेगा 250 मैसेजेस हो रखे हैं। अब क्या चल रहा है चैट के अंदर में, उसके लिए पहले 250 मैसेजेस पढ़ो। ये सेम चैलेंजेस हर स्टूडेंट के साथ में रहेगा, हर एक मेंटर के साथ में रहेगा। कोई क्रिटिकल प्रॉब्लम है जिसमें लग रहा है कि मुझे इंटरफेयर करना जरूरी है, तो मुझे भी वो पूरी कॉन्वर्सेशन पढ़नी पड़ेगी। तो ग्रुप को बिल्कुल हेल्थी रखें, एक दूसरे के रेस्पेक्ट करें, लाइक अदर सभी GTF ग्रुप को में ये चीज बहुत अच्छे से लोग फॉलो करते हैं। Remember, learn together, earn together and grow together. तो एक दूसरे की रेस्पेक्ट करें, किसी को भी नीचा दिखाने की कोशिश ना करें। मेंटर के नंबर हर एक ग्रुप में शेयर कर दिए जाएंगे कि आपके मेंटर कौन से हैं, आपको मेंटर को ही शेयर करना है होमवर्क। हो सकता है किसी को अंशुल सर मिल रहे हैं, हो सकता है किसी को अक्षय सर मिल रहे हैं, किसी को भूपेंद्र सर मिल रहे हैं, हो सकता है किसी को रवि सर मिल रहे हैं, कोई भी मेंटर मिल सकते हैं। तो जो भी आपके ग्रुप के मेंटर हो उन्हीं को आपको शेयर करना है। ओके, अब हम आते हैं पॉइंट जो थे मैंने बता चुके हैं, अगर कोई मिस हो गया होगा तो मैं वापस से रिपीट कर दूंगा जैसे ही अगर मेरे माइंड में कोई पॉइंट आता है जो स्किप हो गया हो। अब हम आते हैं सेकेंड एग्जाम्पल के ऊपर में। देखिए एग्जाम्पल मैं वही डिस्कस क्यों कर रहा हूं कि अपनी पसंद से, क्योंकि मैं जो चीजें समझाना चाह रहा हूं ना वो चीजें अगर आपको समझ में आ गई तो फिर आप कोई भी स्क्रिप्ट पे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। आपने कोई इसको स्टॉक बोला कि लाइक इस पे कीजिए, उस पे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं एक परसेंट भी करने में, मैं इजीली कर दूंगा। बट हो सकता है कि जो चीज मैं सिखाना चाह रहा हूं वो उस Chart पे अभी अवेलेबल ही ना हो। हाँ, मैं जो चीज सिखा दूं फिर आप उस स्टॉक पे आप खुद ही कर पाएंगे, और नहीं कर पाए तो बिल्कुल डेफिनेटली पूछें। Okay, current market price, steps को ध्यान से देख लें। डिमांड जोन को आइडेंटिफाई करना हो या सप्लाई जोन का, एक स्टेप कॉमन है, वो ये है कि करंट मार्केट प्राइस पे हमें ऑलवेज एक हॉरिजॉन्टल लाइन प्लेस करनी है। तो स्टेप नंबर वन, डिमांड हो या सप्लाई हो, हम ऑलवेज यही करने वाले हैं कि करंट मार्केट प्राइस पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन प्लेस करेंगे, नाम देंगे सीएमपी, And done with step number one. अब हम बात करते हैं स्टेप नंबर टू की। डिमांड जोन के लिए स्टेप नंबर टू है look left and down until you find an explosive move, that means a green exciting candle. Down देखना है और बैक साइड में देखना है और एक एक्सप्लोसिव ग्रीन एक्साइटिंग कैंडल देखनी है। अगर यहां से डाउन देखना स्टार्ट करें तो देखिए एक एक्सप्लोसिव ग्रीन कैंडल तो यहां पे भी मिल रही है देखने को। आई मीन एक्सप्लोसिव नहीं है लेकिन एक्साइटिंग तो है, as per rule exciting candle है, तो ग्रीन एक्साइटिंग कैंडल तो मिल गई। बट स्टेप नंबर थ्री है शायद वो मिसिंग है, वो ये है कि mark all three component of the zone, leg in, base and leg out. Leg in, base and leg out जो है वो मिसिंग है, मतलब ये इसको अगर हम लेग आउट मान भी लें और इसको अगर लेग इन माने तो बेस मिसिंग है। और मे बी कि बाद में अगर हम देखें अगर बेस होती भी तो शायद ये लेवल फ्रेश भी ना हो। एनीवेज अभी तो बेस कैंडल ही नहीं है तो फिर इसको मार्क ही नहीं कर सकते, तो ये कैंडल कुछ भी काम की नहीं है। एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेते हैं एज ए रेफरेंस के लिए कि यहां तक चेक कर चुके हैं, अब इससे डाउन जाते हैं। अगर इससे डाउन जाएं, इससे डाउन जाएं और डाउन जाने का देखिए कि current price action, next price action यहां से स्टार्ट है। हमेशा लेफ्ट देखेंगे और डाउन जाएंगे। जो रेफरेंस लाइन जहां तक देख चुके हैं वहां पे अपने लिए एक बार रेफरेंस लाइन लगा लें। आफ्टर टू थ्री डेज आपको इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, देखते ही समझ में आ जाएगा कि, कि नेक्स्ट मूव कहां से स्टार्ट है। अब यहां पे आप देखेंगे तो आपको एक पैटर्न मिला, यस, इसीलिए मैंने एग्जांपल डिस्कस किया था ताकि इससे बहुत सारे डाउट्स क्लियर होंगे। जो मैंने बेस कैंडल के डेफिनेशन बोली थी, इंडिकेटर पे क्यों नहीं जाना चाहिए, वो भी चीज क्लियर हो जाएगी। यहाँ पे लेग आउट कैंडल है, बेस कैंडल भी है और लेग इन कैंडल भी है, ऑल थ्री कंपोनेंट है। अब क्वेश्चन ये है कि बेस कैंडल कितनी है, वन या टू? यस, देखिए मिक्स आंसर है फिफ्टी फिफ्टी, तो इसीलिए ऐसे आंसर का ही मजा आता है कि वो बेसिकली कंसेप्ट हम प्रैक्टिकली समझें कि वो चीज कैसे हुई। जो लोग बोल रहे हैं वन बेस कैंडल, वो ये मान के चल रहे हैं ये एक आरबीआर पैटर्न है, डिमांड जोन का कंटिन्यूअस पैटर्न है, रैली बेस रैली। और जो लोग दो बेस कैंडल बोल रहे हैं वो ये मान के चल रहे हैं ये डिमांड जोन का रिवर्सल पैटर्न है, drop base base rally pattern. अब मैं आपको बताऊं, मान लीजिए कि आपके सॉफ्टवेयर ने, आपके इंडिकेटर ने इसको क्लियरली आइडेंटिफाई कर दिया, ये है बेस कैंडल।
क्योंकि अगर 50 परसेंट से बॉडी कम हुई तो फिर बेस कैंडल होगी। क्योंकि देखिए हम तो यहाँ पे पॉइंट टू पॉइंट तो ऐसे कंफर्म करने वाले नहीं है ना कि 51 परसेंट है या फिर 49 परसेंट है, और करना भी नहीं चाहिए डेफिनेटली। और आप सोचें इस चीज के लिए कोई सॉफ्टवेयर के टूल यूज में ले लें ताकि हमारा टाइम बचे, तो उसके भी क्या क्या नेगेटिव पॉइंट्स हैं और क्या क्या लॉस हो सकता है वो भी अभी एक्सप्लेन कर देता हूं। मेरे अकॉर्डिंगली ये बेस कैंडल है, वो इसलिए कि चाहे इसकी बॉडी 51 परसेंट हो या फिर 55 परसेंट ही क्यों ना हो, ये बेस कैंडल ही रहेगी। चाहे 60 परसेंट है तो भी मेरे लिए बेस कैंडल ही रहेगी। देखिए क्या फर्क पड़ जाएगा, आप प्रैक्टिकली सोचिए इस सिचुएशन को। हर एक क्लास में जो भी मैं चीज पढ़ाता हूं उसका एक बहुत बड़ा रीजन होता है। लाइक कैंडल का हाई लो ओपन लो सबको पता, बट उन चीजों को डिटेल में इसीलिए एक्सप्लेन किया जाता है ताकि ये कंसेप्ट आप समझ सकें। जो भी टॉपिक डिस्कस करेंगे डिटेल में आने वाली क्लासेस में पता चलेगा कि वही चीज उसका बेस था जो हम पढ़ के आए हैं। क्लियरली पता है इस ग्रीन कैंडल की लोअर बॉडी ओपन है और ये इसका क्लोज है, ये हमने डे वन ही पढ़ा था। अब अगेन वही चीज, क्या फर्क पड़ता है इसका ओपन यहां की जगह यहां हो जाए तो, I mean low high and close वो बिल्कुल सेम है, बस ओपन जो है प्राइस गैप डाउन हुई है। मैं कैसे बोल रहा हूं कि गैप डाउन हुई है, देखिए रेड कैंडल थी, रेड कैंडल का क्लोज यहाँ पे है, ये तो आप भी जानते हैं कि रेड कैंडल का क्लोज यहाँ है। नेक्स्ट डे प्राइस ओपन हुई यहाँ पे, ये ओपन है क्योंकि ये ग्रीन कैंडल है, तो मतलब स्लाइटली गैप डाउन हुई है, मतलब 26,589 पे क्लोज होना और 26,447 पे ओपन होना, तो मतलब हम बोल सकते हैं 140 या 150 पॉइंट गैप डाउन ओपन हुआ है श्री सीमेंट। अब हो सकता है कि थोड़ा सा हल्का सा गैप डाउन यहां तक हो जाता, उसे क्या फर्क पड़ता। अगर यहां तक गैप डाउन ओपन होता तो ओपन ये होता, और क्लियरली आप लोगों को समझ में आता कि आपके सॉफ्टवेयर ने इसको रिजेक्ट कर दिया कि ये बेस कैंडल नहीं है, क्योंकि बॉडी पार्ट थोड़ा सा ज्यादा हो गया। क्योंकि यहाँ पे अगर ये ओपन हुआ तो बॉडी पार्ट थोड़ा सा ज्यादा हो जाएगा, और अगर बॉडी पार्ट ज्यादा हो गया तो सॉफ्टवेयर यही कहेगा कि ये बेस कैंडल नहीं है, बट ये फिर भी बेस कैंडल रहेगी। रिमेंबर, इस पूरे प्रोसेस के अंदर में हम इस मूव को इग्नोर नहीं कर सकते। जो मूव हमें यहां से लेके यहां तक मिली है इसको हम इग्नोर नहीं कर सकते। प्राइस में यहाँ पे कुछ तो है ना, तभी तो प्राइस ऊपर गई है। बिना डिमांड के प्राइस ऊपर कैसे जा सकती है? ये लेग आउट कैंडल इतनी एक्सप्लोजिव कैसे बन सकती है? ये ग्रीन कैंडल इतनी एक्सप्लोजिव कैसे बन सकती है? कुछ तो है ना। आपको पता है कि फाइट यहाँ चल रही है, base candle represent the fight between the buyer and seller, but actual में वो फाइट यहीं से स्टार्ट हो चुकी है, क्योंकि प्राइस जो है वो जाना तो यहां से स्टार्ट हो गई अपसाइड में। अगर आप ये माने कि यही बेस कैंडल है, let me delete everything, रेफरेंस लाइन को भी डिलीट कर रहा हूं। अगर आप ये माने कि यही बेस कैंडल है तो आपकी मार्किंग होगी कुछ इस टाइप से, क्योंकि फॉर्मूला यही है, फॉर्मूला यही है प्रॉक्सिमल लाइन का highest body of all base. ये है हाईएस्ट बॉडी क्योंकि सिंगल बेस कैंडल है। डिस्टल लाइन है lowest wick of all base, यही है यहाँ पे भी, यही फॉर्मूला हुआ यहाँ पे भी। अगर इसको अगर आप लेगिन कंसिडर कर रहे हैं तो, अगर इसको आप रैली बेस रैली मान रहे हैं तो यही हुआ। अब जब हम एंट्री स्टॉप लॉस पढ़ेंगे, हालांकि कल पढ़ने वाले हैं, लेकिन एक चीज समझ में आ रही है आज ही कि डेफिनेटली हमारी एंट्री प्रॉक्सिमल लाइन के आसपास ही होनी चाहिए, क्योंकि हम बार बार यही कह रहे हैं कि लेवल फ्रेशनेस तभी चेक होगी जब फ्यूचर के अंदर में कोई भी प्राइस हमारी प्रॉक्सिमल लाइन को टच ना करे। अगर टच करके ऊपर जा चु-, जा चुकी है दैट मीन्स वो लेवल टेस्टेड है। और definitely stop loss distal line के नीचे होना चाहिए, क्योंकि हमें आइडेंटिफाई किया कि ये वो एरिया है जहां पे इंस्टीट्यूशंस के पेंडिंग ऑर्डर है, तो यहाँ पे ही या फिर इसके नीचे कहीं ना कहीं स्टॉप लॉस रखेंगे। कल हम एंट्री भी पढ़ लेंगे, स्टॉप लॉस भी पढ़ लेंगे। आज बस इतना पढ़ लेते हैं मेरे कहने पे, तो क्वेश्चन होल्ड कर लीजिए आप लोग। ओके, ये हो गई प्रॉक्सिमल लाइन, ये हो गई डिस्टल लाइन। बट हम स्टॉप लॉस यहीं कहीं रख भी लें तो हम इस एरिया को कैसे इग्नोर करेंगे कि प्राइस जो है पहले यहां तक डाउन गई है और फिर यहां से उसके अंदर में एक स्ट्रॉन्ग बाइंग प्रेशर आया है। ओरिजिन तो यही है प्राइस का, जहां से पूरी प्राइस में अपमूव स्टार्ट हुआ, ओरिजिन तो यही है। तो जब भी कभी ऐसा सीन हो ना, जब भी कभी ऐसा सीन हो, उसको ऑलवेज रिमेंबर हम बेस कैंडल ही कंसिडर करेंगे, चाहे बॉडी ज्यादा हो। कंफ्यूज नहीं होना, इस पैटर्न को ड्रॉप बेस रैली ही रीड करना है, चाहे सिक्सटी परसेंट से ज्यादा क्यों ना दिखे। उस ओरिजिन के बिल्कुल बॉटम पे ही डिस्टल लाइन रहेगी। वापस से बोल रहा हूं, ओरिजिन के बिल्कुल बॉटम पे ही डिस्टल लाइन रहेगी। कल और क्लियर हो जाएगा जब हम एक्सेप्शनल मार्किंग पढ़ेंगे इसी चीज पे, बट वो आज मिक्स नहीं कर सकते। आज इस पे होमवर्क होगा, कल एक्सेप्शनल मार्किंग पे होमवर्क होगा। और आज जिन्होंने होमवर्क करेंगे उनको कल का टॉपिक ही तभी समझ में आएगा, और कल वाला होमवर्क वो तभी कर पाएंगे जब उन्होंने आज वाला होमवर्क किया है। तो बेसिकली ये हो गया हमारा डिमांड जोन श्री सीमेंट के अंदर में। अब अगर कोई नेक्स्ट डिमांड जोन हमें आइडेंटिफाई करना तो डेफिनेटली इससे भी हम डाउन साइड में जाएंगे, बट हम एक काम करते हैं, डिमांड जोन हो चुका है, सप्लाई जोन आइडेंटिफाई करते हैं, फिर हम डेली के अलावा किसी दूसरे टाइम फ्रेम पे जाते हैं। ओके, सप्लाई जोन के लिए स्टेप क्या है, इस फॉर्मूले को डिलीट करते हैं और यहां से सप्लाई जोन वाले प्रॉक्सिमल एंड डिस्टल को कॉपी पेस्ट करते हैं।
Okay, current market price पे हॉरिजॉन्टल लाइन ऑलरेडी प्लॉटेड है, हमने स्टेप नंबर वन ऑलरेडी कर रखी है। स्टेप नंबर टू ये है, look left and up, demand में डाउन देखते हैं, supply में अप देखेंगे, और supply के अंदर में रेड कैंडल देखते हैं, Demand में ग्रीन देख रहे थे। तो अप साइड में देखते हुए एक रेड कैंडल आइडेंटिफाई करनी है एंड हमें नियरेस्ट प्राइस पे ही एक रेड कैंडल मिल रही है यहाँ पे। Although it's not an explosive candle, ये एक एक्सप्लोसिव कैंडल नहीं है, बट हाँ एक्साइटिंग कैंडल जरूर है। अभी देखिए हमें ट्रेड तो वैसे भी नहीं करना है कि ये लेवल कितना पावरफुल है, इसको कंसिडर करें या ना करें, डेफिनेटली आगे चल के शायद ना कंसिडर करें, बट अभी के लिए जब मार्किंग सीख रहे हैं तो मैं चाहता हूं कि मार्किंग बिल्कुल प्रॉपरली सीखें, तो इसलिए अभी के लिए इसको लेग आउट कैंडल कंसिडर करेंगे ही करेंगे, क्योंकि रिमेंबर रूल ये है कि leg in and leg out should be explosive, should be exciting. ऐसा नहीं है कि एक्सप्लोसिव होगी तो ही हम लेवल मार्किंग करेंगे। हाँ, एक्सप्लोसिव होती है वो लेवल अच्छा होता है, बट अभी हम अच्छे लेवल के ऊपर में बात नहीं कर रहे हैं, अभी हम सिर्फ और सिर्फ मार्किंग के ऊपर में बात कर रहे हैं। मार्किंग ये कह रही है कि इसको लेग आउट कंसिडर कर सकते हैं, और स्टेप नंबर थ्री ये कह रही है कि ऑल थ्री कंपोनेंट ढूंढने हैं, और ऑल थ्री कंपोनेंट यहाँ पे चाहे Demand हो चाहे supply हो सेम है। That means leg in base leg out देखने हैं, तो लेग इन भी है, ये भी एक्साइटिंग कैंडल है, कंसिडर किया जा सकता है। बेस कैंडल भी है, ये एक बेस कैंडल है और ये एक एक्साइटिंग कैंडल है। तो बेस कैंडल के लेफ्ट हैंड साइड में लेग इन कैंडल है और बेस कैंडल के राइट हैंड साइड के अंदर में एक अनदर एक्साइटिंग कैंडल है जो कि लेग आउट कैंडल होगी। तो leg in base leg out all three component है। पैटर्न का नाम है RBD, rally base drop. Supply zone का रिवर्सल पैटर्न है, पहले प्राइस अप गई है, बायर सेलर की फाइट हुई है और फिर प्राइस डाउन आई है। मार्किंग कैसे होगी, ये है डेफिनेशन मार्किंग की। अगेन टू लाइंस ही हैं, proximal line and distal line. Proximal line का फॉर्मूला है lowest wick of all base candles, sorry lowest body of all base candle. Lowest body एक ही बेस कैंडल है तो यहां पे रख देते हैं, ये हो गई हमारी प्रॉक्सिमल लाइन और ये हो गई distal line, highest wick of all base candle. Quickly इसको नाम दे देते हैं PL1, DL1, Supply zone को अब मैं शॉर्टकट में लिख रहा हूँ एस जेड, डिमांड जोन को हम लिखेंगे D Z, supply zone one. तो ये हमारा सप्लाई जोन बन चुका है। अब एक काम करना है, यहाँ पे ये देखना है कि फ्रेश है या नहीं है। अगेन सिंपल रूल, क्या लेग आउट कैंडल के बाद में कभी भी प्राइस ने प्रॉक्सिमल लाइन को टच किया है? नहीं। अभी तक देखिए ये है लेग आउट कैंडल और इसके बाद में टच नहीं हुई है, आज के दिन तक टच नहीं हुई है, तो हम इसे कंसीडर कर सकते हैं कि यह लेवल फ्रेश है, वैलिड लेवल है। हाँ, डेफिनेटली पोटेंशियल वाला नहीं है, क्योंकि वो रूल तो हमने आज इनिशियली जब क्लास स्टार्ट हुई थी तभी पढ़ लिया था कि हमारी लेग आउट कितनी एक्सप्लोजिव है and number of leg out candle वो डिसाइड करेंगे कि पेंडिंग ऑर्डर कितने हैं। तो डेफिनेटली पेंडिंग ऑर्डर कम है, बट हाँ एक सप्लाई जोन है जो कि वैलिड है। ट्रेड करना या ना करना वो बाद में डिसाइड करेंगे। रिमेंबर, जैसे बोलते हैं ना, little knowledge is always a dangerous thing. तो इन सब चीजों को कंसीडर करते हुए कल से ट्रेड ना करना, इनको बस ऑब्जर्व करें, देखें मार्केट में क्या ये चीजें हम जो मार्क कर रहे हैं काम कर रही हैं या नहीं कर रही, कौन सी काम कर रही है और कौन सी काम नहीं कर रही है, नहीं कर रही तो क्यों नहीं कर रही, वो क्वेश्चन पूछें कि सर हमने ये मार्क किया था लेकिन ये काम नहीं किया। वो होते हैं वैलिड क्वेश्चन कि जो हमने पढ़ा है उसके ऊपर में हम क्वेश्चन पूछें कि सर ये चीज तो काम ही नहीं की, ये क्यों काम नहीं की, ताकि मुझे भी अच्छा लगे उसका आंसर देते हुए। तो ये हो गया सप्लाई जोन वन। अब हम बात करते हैं सप्लाई जोन टू की। अगेन यहां तक देख चुके हैं, तो इससे देखिए ऐसे डाउन नहीं आएंगे, ऐसा नहीं है कि यहां से डाउन आए, ऑलवेज अप साइड में ही देखना है। इसी को रेफरेंस लाइन मान लेते हैं और इसी को रेफरेंस लाइन माने तो ये है एक ड्रॉप, बट देखिए बेस कैंडल नहीं है, और ऊपर चलते हैं, ये भी तो ड्रॉप है, इसको लेग आउट मान लेते हैं। मतलब जब तक अगर ड्रॉप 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 कंटिन्यू है तो जिस ड्रॉप से जस्ट पहले बेस कैंडल है उस ड्रॉप को कंसिडर कर लेंगे। ओके, क्या यहाँ पे ऑल थ्री कंपोनेंट है? और अगर ऑल थ्री कंपोनेंट है तो पैटर्न का नाम क्या है? यस, ऑल थ्री कंपोनेंट है और पैटर्न का नाम है DBD pattern, drop base drop pattern, क्योंकि फोर बेस कैंडल है, क्लियरली समझ में आ रहा है ये सभी की सभी बेस कैंडल है। फॉर्मूला आपके सामने है, बताइए प्रॉक्सिमल लाइन कहां पे रखें।
Yes, candle number four clearly समझ में आ रहा है, लोवेस्ट बॉडी इसी की है। देखिए लोवेस्ट बॉडी देखनी है, नहीं कि लोवेस्ट विक। तो लोवेस्ट बॉडी तो कैंडल नंबर फोर की है, कैंडल नंबर वन की नहीं। कैंडल नंबर वन की तो यहाँ तक है, जबकि कैंडल नंबर फोर की यहाँ है। तो लोवेस्ट विक होगी यहाँ पे, सॉरी लोवेस्ट बॉडी। ये हो गई हमारी लोवेस्ट बॉडी। डिस्टल लाइन कहाँ पे रखें? यस, डिस्टल लाइन होगी थर्ड कैंडल पे, क्योंकि देखिए फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ इन सब के अंदर में हाईएस्ट विक इसी कैंडल का है। इसको नाम देते हैं पी एल टू क्विकली, और इसे हम नाम देते हैं डी एल टू। और ये हो गया हमारे पास में supply zone S Z three, sorry S Z two, one already mark कर दिया, ये हो गया टू। अब यहाँ पे मैं थर्ड भी मार्क करूंगा, क्योंकि उसके पीछे भी रीजन है कि थर्ड क्यों मार्क कर रहा हूं। देखिए थोड़ी सी क्लास लंबी हो सकती है, बट मैं चाहता हूं कि जो कंसेप्ट जरूरी है आज के दिन डिस्कस होना, ताकि होमवर्क करते टाइम वो आपको बेनिफिट दें, वो चीजें आज ही डिस्कस हो जाएं। ओके, अब देखिए बात करते हैं सप्लाई जोन थ्री की। रूल क्या है, वापस से करंट मार्केट प्राइस को देखते हुए कंसीडर करते हुए लुक लेफ्ट एंड अप, ये हो गई हमारी रेफरेंस लाइन। इस रेफरेंस लाइंस को कंसीडर करते हुए ये देखना है कि एक्सप्लोजिव ड्रॉप कहाँ है। ये रहा ड्रॉप, क्या ऑल थ्री कंपोनेंट है? Yes, step number three, all three component है। सिंगल बेस कैंडल है, leg in base and leg out. तो देखिए सिंपल सी मार्किंग समझ में आ रही है कि ये रही प्रॉक्सिमल लाइन एंड ये रही यहाँ पे डिस्टल लाइन। बस सप्लाई जोन थ्री इतना सही है। मार्क करना क्यों जरूरी था ये बताऊंगा कल। इसको नाम दे रहे हैं पी एल थ्री, क्योंकि हो सकता है कि कल हम यहाँ पे कुछ ना कुछ इस सप्लाई जोन में चेंजेस करें। ये हो गया D L three and this is supply zone number three.
ओके, तो ये हो गया हमारे पास में श्री सीमेंट के अंदर में डिमांड जोन मार्क करना। अब इसी के अंदर में चाहें तो हम दूसरे किसी टाइम फ्रेम के ऊपर में मंथली है या फिर वीकली है, उनके ऊपर में डिमांड एंड सप्लाई मार्क कर सकते हैं। एक चीज मैं बता दूं, ऐसा जरूरी नहीं कि हर बार डिमांड एंड सप्लाई मिले ही मिले। हो सकता है किसी स्टॉक के अंदर में ऑल टाइम हाई के ऊपर में चल रहा है और उसमें कोई डिमांड जोन ना हो, बिल्कुल पॉसिबल है। सॉरी, कोई भी सप्लाई जोन ना हो। ऑल टाइम हाई का कोई स्टॉक है तो उसमें सप्लाई जोन कैसे मिलेगा, क्योंकि प्राइस एक्शन उसके ऊपर तो कुछ है ही नहीं। जैसे अगर श्री सीमेंट के ही मंथली टाइम फ्रेम की बात करें तो यहाँ पे आप देखेंगे कोई सप्लाई जोन है ही नहीं, और सप्लाई जोन नहीं है तो सेल कहाँ से करें, नहीं कर सकते क्योंकि कोई डेटा नहीं है, प्राइस कितनी भी ऊपर जा सकती है। मंथली टाइम फ्रेम पे तो सेल नहीं कर सकते। हाँ, डेली पे सप्लाई जोन मिल रहा था तो डेली पे सेल कर सकते हैं, बट कब डेली पे सेल करना है, कब मंथली पे सेल करना है, कौन सी ये Trading स्टाइल्स हैं, वो चीजें बाद में पढ़ेंगे। इसीलिए टेंथ क्लास तक कोई भी किसी को ट्रेड नहीं लेनी। इसमें देखिए कोई सप्लाई जोन नहीं है, प्राइस ऑल टाइम हाई पे है। मैं अगर इसकी कंप्लीट हिस्ट्री देखूं 2000 से लेके 2021 तक, तो अभी इसमें कोई सप्लाई जोन दिख ही नहीं रहा, क्योंकि अगर इसको करंट मार्केट प्राइस अगर आप कंसिडर करें और इसको अगर ड्रॉप भी माने तो फिर बेस नहीं है, और इसको बेस माने तो ड्रॉप नहीं है। हाँ, डिमांड जोन जरूर है, सिंपल है। देखिए ये रहा डिमांड जोन, कैसे मार्क किया, लुक लेफ्ट एंड डाउन देखा, लुक लेफ्ट एंड डाउन देखते के साथ ही एक एक्सप्लोजिव अपमूव मिली है। एक्सप्लोजिव अपमूव के बगल में ही लेफ्ट हैंड साइड में एक बेस कैंडल और उसके लेफ्ट हैंड साइड के अंदर में एक लेगिन कैंडल है जो कि रेड है। पैटर्न का नाम है drop base rally, DBR pattern है। सिंगल बेस कैंडल है तो इसी पे मार्किंग हो जाएगी। ये वर्टिकल लाइन जो वो ईयर को डिफरेंशिएट कर रखा, लाइक ये 2020 का कंप्लीट डाटा है, 12 कैंडल है, मंथली कैंडल है तो 12 कैंडल है। ये 2019 का डेटा है, ये 2018 का डेटा, इसीलिए तो यहाँ पे देखिए एज ऑफ नाउ एक बेस कैंडल है जो कि दिख रही है, इसको हमने मार्क कर दिया। नो, यहाँ पे इसको बेस कैंडल नहीं मान सकते हैं। किस केस में कंसीडर करते इसको बेस कैंडल, वो केस है ही नहीं यहाँ पे, तो मैं उस चीज को अभी नहीं बता सकता। Okay, demand zone second mark करना तो again look left and down, ये रही एक्सप्लोसिव मूव, बट यहाँ पे बेस नहीं है। अगेन एक्सप्लोसिव एक्साइटिंग कैंडल, यहाँ पे बेस है। Again drop base rally, highest body पे proximal line and lowest wick पे डिस्टल लाइन, सिंपल। देखिए स्मॉलर टाइम फ्रेम पे आइडेंटिफाई करना सीखे ना, डेली वीकली मंथली पे तो बहुत इजी है, बहुत ज्यादा इजी है। Okay, let me ask you question, एक क्वेश्चन पूछता हूँ, काफी इंपॉर्टेंट है।
Marico leg out, base and leg in, यही हुआ। करंट मार्केट प्राइस कौन सी है? ये रही current market price. Current market price को देखें तो यही करंट मार्केट प्राइस वाली कैंडल ही जो है वो हमें काफी अच्छी एक्सप्लोजिव दिख रही है, बहुत ज्यादा एक्सप्लोजिव है। सेकंड स्टेप भी मिल गई। थर्ड स्टेप की बात करें, थर्ड स्टेप की बात करें तो थर्ड स्टेप ये कह रही है कि ऑल थ्री कंपोनेंट वो भी हैं, leg in, base and leg out. Marking कैसे होगी? मार्किंग का फॉर्मूला है proximal line that means highest body, distal line that means lowest wick. तो पहले प्रॉक्सिमल लाइन रखते हैं हाईएस्ट बॉडी, ये रही हाईएस्ट बॉडी। अब रखते हैं डिस्टल लाइन लोवेस्ट विक। क्या हम इसको मार्क कर सकते हैं? क्या ये वैलिड है? नो, हम इसे मार्क नहीं कर सकते बिकॉज देखिए टाइम फ्रेम मैंने कौन सा लिया है, वीकली। यहाँ पे मेंशन है वीकली टाइम फ्रेम WLY, यहाँ पे भी मेंशन है वीकली, और ये कैंडल वीकली है, ये कैंडल लाइव है। रिमेंबर पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान से सुन लें। लेग आउट कैंडल जो भी है वो कभी भी लाइव कैंडल नहीं होनी चाहिए। करंट मार्केट प्राइस लाइव हो सकती है लेकिन लेग आउट कैंडल कभी भी लाइव कैंडल नहीं होनी चाहिए। लेग आउट कैंडल जो है वो क्लोज होनी चाहिए, क्लोज होने के बाद में उसे कंसिडर कर सकते हैं। और ये कैंडल क्लोज कब होगी? इस फ्राइडे के एंड में, फ्राइडे आफ्टर 3:30। उससे पहले ये दिखने में अभी आपको एक्सप्लोजिव दिख रही है, हो सकता है कि अभी आने वाले दो दिन के अंदर में ड्रॉप आ जाए प्राइस में, और मान के चलिए प्राइस अगर यहाँ आके क्लोज हो गई तो ये बेस कैंडल ही बन जाएगी, और बेस कैंडल बन गई तो हमारे पास में ऑल थ्री कंपोनेंट हुए ही नहीं, हम कह ही नहीं सकते कि यहाँ पे ऑल थ्री कंपोनेंट है, ये एक वैलिड जोन है। अगर ये डेली चार्ट होता तो हम इसे कंसिडर कर सकते हैं, बट अगर ये डेली चार्ट अगर हम 3 पीएम या फिर 2:30 पीएम पे देख रहे होते तो इसे कंसिडर नहीं करते, बिकॉज 2:30 हो या 2 पीएम हो मार्केट क्लोज नहीं हुआ। रिमेंबर चाहे 1 मिनट ही क्यों ना बच रही हो, क्या पता लास्ट 1 मिनट में सेलिंग प्रेशर आ जाए। अगर ये डेली पे बात कर रहे हैं तो आफ्टर 3:30 ये वैलिड है, बिफोर 3:30 ये वैलिड नहीं है। और अगर बात करें यही टाइम फ्रेम की मंथली की, कि लेट्स सपोज ये सेम पिक्चर है मंथली टाइम फ्रेम पे, सेम पिक्चर है मंथली टाइम फ्रेम पे। अगर ऐसा है तो मंथ एंड का ही वेट करना पड़ेगा, और अभी तो सिर्फ फिफ्थ ऑफ मे है, थर्टी फर्स्ट मे का हमें वेट करना पड़ेगा, तो ही हम इसे बोल सकते हैं कि ये कैंडल क्लोज हुई है, तो ही इसे लेग आउट के लिए कंसिडर कर सकते हैं। ध्यान रहे कि लेग आउट कैंडल कभी भी लाइव कैंडल नहीं होगी। इस पॉइंट को अच्छे से समझ रहे, लेग आउट कैंडल कभी भी लाइव कैंडल नहीं होगी। आने वाले दो दिन में कुछ भी हो सकता है, हो सकता है प्राइस और ऊपर चली जाए, और भी ज्यादा एक्सप्लोजिव हो जाए, क्योंकि कल तक देखिए ये यहां तक थी, कल इसका ये हाई था। अब आपको मैं दिखाऊं दिल्ली पे क्या हुआ आज, आज प्राइस डाउन आ गई है, वो हाई बनाने के बाद में प्राइस डाउन आ गई है। कल अगर और डाउन आ गई ना तो हो सकता है यहाँ पे ही आके क्लोज हो जाइए, कल की कल ही हो सकता है ये लेग आउट कैंडल ना रहे। और अगर कल की कल ही प्राइस और ऊपर चली गई तो जो अभी हमें वीकली टाइम फ्रेम पे दिख रही है उससे भी ज्यादा एक्सप्लोजिव हो सकती है। तो वीकली टाइम फ्रेम पे अगर डिमांड जोन मार्क करना है इसमें तो ये तो नहीं हो सकता। ये कब होगा, अगर आज अगर फ्राइडे होता और मार्केट क्लोज हो चुका होता तो हम इसको मान लेते, बट अभी के लिए इसको कंसीडर नहीं कर सकते, हमें डाउन आना पड़ेगा। डाउन आने के लिए यहां तक देख चुके हैं कुछ नहीं मिला, यहां तक देख चुके हैं कुछ नहीं मिला। हाँ, यहाँ पे एक एक्साइटिंग कैंडल है, नॉट एन एक्सप्लोजिव, बट हाँ हम कह सकते हैं कि एक एक्साइटिंग कैंडल है। ये लेगिन है, ये बेस है, ये लेग आउट है। बेस कैंडल पे highest body proximal line and lowest wick distal line, ये आपकी मार्किंग हो जाएगी। इसे हम बोल सकते हैं ये डिमांड जोन है। क्या वैलिड है? यस। देखिए यहाँ पे कभी भी प्राइस जो है वो डाउन नहीं आई है, मतलब after this leg out price ने कभी भी हमारी प्रॉक्सिमल लाइन को टच नहीं किया, तो मतलब ये एक फ्रेश है ड्रॉप बेस रैली पैटर्न। हाँ देखिए ये स्ट्रॉन्ग नहीं है, पर देखिए चाहे ये स्ट्रॉन्ग ना हो, आने वाले टाइम पे बढ़ेंगे हम इस टाइप के लेवल को भी कंसिडर करें। कभी-कभी आप देखेंगे कि इससे भी कोई अच्छा होगा दिखने में, जिसकी लेग आउट इससे भी अच्छी होगी, उसको हम कंसिडर नहीं करेंगे, लेकिन इसको हम कंसिडर कर लेंगे। क्यों? मे बी कि ये एक प्राइस का ओरिजिन हो, यहां से लेके यहां तक प्राइस गई है, बट इसके लिए अभी बहुत सारी चीजें बाकी है। टाइम टू टाइम ऐसे पॉइंट मैं बताता जाऊंगा जिससे आपको चीजें क्लियर होती जाएं। ओके, तो इसको हम कंसिडर नहीं कर सकते। अब देखिए एक चीज और बताता हूं जो कि इंपॉर्टेंट है, वो भी आज ही डिस्कस होनी जरूरी है। फिर हम निफ्टी और बैंक निफ्टी पे आने वाले हैं। Steps in identifying demand zone हो या सप्लाई जोन हो, यहाँ पे जो हम पढ़ रहे हैं इस पैटर्न को बोलते हैं body to wick, body to wick marking. एक होती है विक टू विक मार्किंग, ये दोनों की दोनों है बॉडी टू विक, एक होती है wick to wick marking. Wick to wick marking में क्या करते हैं बेसिकली, बिल्कुल सिंपल है। जो प्रॉक्सिमल लाइन में आपने हाईएस्ट बॉडी लिया है ना, यहां पे ही मैं लिख देता हूं wick to wick. Proximal line में highest body of all base candle लिया, जस्ट मिनट, तो इसको हम कर देंगे हाईएस्ट विक और ये रहेगी as it is lowest wick of all base candle. Simple. यहाँ पे भी क्या रहेगा, यहाँ पे भी एज इट इज डेफिनेशन रहेगी, मतलब इस केस के अंदर में भी सेम टू सेम रहेगी विक टू विक। मतलब विक टू विक में आपको करना क्या है, जैसे इसी लेवल को अगर विक टू विक मार्क करना हो, सब चीजें डिलीट करता हूं। अभी मार्किंग कैसे की है, ये वाली, हालांकि अभी इसको वैलिड नहीं बोला मैंने क्योंकि ये क्लोज नहीं हुआ, बट लेट्स सपोज आज फ्राइडे है, क्लोज हो चुका है, तो तो मार्किंग यही होगी। ये है body to wick, body to wick marking. Wick to wick के लिए क्या करना है आपको, हाईएस्ट और लोवेस्ट दोनों पे लाइन रख दें, मतलब प्रॉक्सिमल लाइन हाईएस्ट विक पे चली जाएगी और लोवेस्ट जो डिस्टल लाइन है वो तो ऑलरेडी लोवेस्ट विक पे है। अगर हमने अभी जो एग्जांपल डिस्कस किए हैं अगर उन्हीं को डिस्कस करें, लाइक एयू बैंक, जैसे ये वाला डिमांड जोन, इसमें टू बेस कैंडल है। करना क्या है, जो प्रॉक्सिमल लाइन आपकी हाईएस्ट बॉडी थी ना उसको हाईएस्ट विक कर दें बस, ये रहा हाईएस्ट विक, बाकी ये लोवेस्ट विक है ही। मतलब चाहे कितनी भी बेस कैंडल क्यों ना हो, जिस भी बेस कैंडल की हाईएस्ट विक है वहां पे प्रॉक्सिमल लाइन और जिस भी बेस कैंडल की लोवेस्ट विक है वहां पे डिस्टल लाइन। अगर बात करें सप्लाई जोन की तो सेम यही हाईएस्ट विक डिस्टल लाइन और यहाँ पे जो लोवेस्ट बॉडी थी ना ये लोवेस्ट विक हो जाएगी। मतलब जो भी मार्किंग रहेगी विक टू विक ही रहेगी। यहाँ पे भी बस यहाँ पे विक टू विक कर दें। यस, वापस से रिपीट कर रहा हूं लक्ष्मी, देखिए हमारी पहले मार्किंग क्या है, पहले मार्किंग है बॉडी टू विक मार्किंग। पहले डिमांड जोन की बात करते हैं।
यही तो मार्किंग है हमारी, बॉडी टू विक मार्किंग, जो कि बिल्कुल सबको क्लियर है। विक टू विक में बिल्कुल भी कोई टफ रूल नहीं है। सिंपल क्या करना है, आपकी प्रोक्सिमल लाइन जो है ना उसके साथ में चेंजेस होंगे, डिस्टल वही की वही रहेगी। Remember distal as it is रहेगी, जो चेंजेस होंगे वो प्रोक्सिमल लाइन के साथ में होंगे। डिमांड जोन में प्रोक्सिमल लाइन हाईएस्ट बॉडी थी, wick to wick wick marking के अंदर में वो हाईएस्ट विक हो जाएगी। हाईएस्ट बॉडी को हाईएस्ट विक से रिप्लेस किया बस। कब करनी है, क्यों इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन होल्ड करें, हो सकता है अगली वन मिनट पे उसी पे आने वाला हूं। एक बार जिन लोगों को ये समझ में नहीं आया उन लोगों को ये चीज मैं अच्छे तरीके से एक बार समझा दूं। बॉडी टू विक जो थी इसको विक टू विक में कन्वर्ट करने के लिए जो भी चेंजेस होंगे वो सिर्फ और सिर्फ प्रोक्सिमल लाइन पे ही होंगे, क्योंकि डिस्टल लाइन तो ऑलरेडी लोवेस्ट विक है, प्रोक्सिमल लाइन को हाईएस्ट विक पे कर दें। और अगर बात करें सप्लाई जोन की तो डिस्टल लाइन तो एज इट इज रहेगी, प्रोक्सिमल लाइन में क्या चेंजेस रहेंगे, जो लोवेस्ट बॉडी थी ना उसको लोवेस्ट विक कर दें। विक टू विक मार्किंग हमने क्या किया है, एक काम करता हूं, इस फॉर्मूले से कंफ्यूज होंगे तो इसी को एज इट इज कॉपी करता हूं। जो सप्लाई जोन का ओल्ड फॉर्मूला था इसकी प्रॉक्सिमल लाइन और इसी के डिस्टल लाइन, इस फॉर्मूले को एज इट इज कॉपी किया मैंने। सप्लाई लाइन का ओल्ड फॉर्मूला क्या था, लोवेस्ट बॉडी पे हम बेस कैंडल की लोवेस्ट बॉडी के ऊपर में प्रॉक्सिमल लाइन मार्क कर रहे थे। ये थी हमारी लोवेस्ट बॉडी जिसके ऊपर में हमने प्रॉक्सिमल लाइन मार्क कर दी है, और हाईएस्ट विक के ऊपर में हम डिस्टल लाइन मार्क कर रहे थे, यही कर रहे थे। विक टू विक के अंदर में क्या किया, डिस्टल एज इट इज है, कुछ भी चेंजेस नहीं है, बस यहाँ पे एक चेंज किया कि जो लोवेस्ट बॉडी थी उसको लोवेस्ट विक कर दिया, मतलब चेंज हुआ प्रॉक्सिमल लाइन में लोवेस्ट बॉडी को लोवेस्ट विक से रिप्लेस करना है। तो ये रही प्रॉक्सिमल लाइन, जो लोवेस्ट बॉडी है इसको रिप्लेस कर दो लोवेस्ट विक, दैट्स इट। अब ये बहुत इजी है, मतलब क्या करना है, जितने भी टॉप पॉइंट है उनके ऊपर में एक लाइन रख दो, और जितने भी बॉटम पॉइंट है लाइन के, मतलब जितनी भी सारी बेस कैंडल है उनके हायर पॉइंट पे, जिसकी भी हाईएस्ट वीक है वहां पे एक लाइन रख दो, और जिसकी भी लोवेस्ट वीक है वहां पे एक लाइन रख दो, चाहे डिमांड जोन हो चाहे सप्लाई जोन हो, क्योंकि हमें पता है कि एंटायर बेस कैंडल के अंदर में पेंडिंग ऑर्डर होते हैं, ये चीज हमें पता। बट बॉडी टू विक जो एरिया है उसमें सबसे ज्यादा पेंडिंग ऑर्डर होते हैं, इसलिए मार्किंग बॉडी टू विक ही करनी है आपको, बॉडी टू विक ही मार्किंग करनी है। विक टू विक कब करनी है, आने वाली क्लासेस में बहुत अच्छे से क्लियर होगा, बट अभी के लिए पॉइंट ये समझ लीजिए, जब ये एरिया बहुत ज्यादा अच्छा हो। और अच्छे की डेफिनेशन क्या होती है, अच्छे की डेफिनेशन यही होती है कि लेग आउट कैंडल जो है वो ज्यादा से ज्यादा हो और एक्सप्लोजिव हो।
Point number one. Point number two, base candle की जो लेंथ है वो नेरो हो। दैट मीन्स ऐसा ना हो कि बेस कैंडल जो है वो यहां से लेके इसकी विक विक ही आप देखें कि यहां तक है, नहीं, वो जितनी नेरो हो उतना अच्छा, जितनी नेरो होगी उतना ही आप लोगों के लिए अच्छा होगा। और भी बहुत सारे पॉइंट है कि और कौन कौन से कंसिडर करने हैं, बट अभी मार्किंग थी और ये स्टेप्स बार बार नहीं लिखने वाले, तो इसलिए मैंने इस पॉइंट को यहाँ पे इंक्लूड कर दिया, बॉडी टू विक और wick to wick marking. Initially आप लोगों को क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ इस पे फोकस करना है। Steps in identifying demand zone, how to mark this zone, body to wick, steps in identifying supply zone, ये भी बॉडी टू विक। जो भी मार्किंग होगी सिर्फ और सिर्फ अभी बॉडी टू विक होगी। अभी आप ये डिसाइड करें ही ना कि आपके अकॉर्डिंगली कौन सा लेवल बेस्ट है। अभी आपके अकॉर्डिंगली कोई लेवल बेस्ट नहीं है, अभी आप लोग सिर्फ सीख रहे हैं। मेरे अकॉर्डिंगली अभी भी आपको बहुत सारी चीजें सीखना बाकी है। मैं इतना डिटेलिंग में सिर्फ इसीलिए पढ़ा रहा हूं ताकि कोई भी एक सिंगल कंसेप्ट ऐसा ना हो जो आप लोगों से रह जाए। ये जो चीजें हम पढ़ रहे हैं ये आगे चल के बहुत ज्यादा रिवार्ड देने वाली है, इसलिए मैं नहीं चाहता कि कोई सिंगल चीज भी मिस हो। ओके, तो इस मार्किंग को ध्यान में रखें कि एक होती है बॉडी टू विक, एक होती है विक टू विक। आपको सिर्फ और सिर्फ बॉडी टू विक मार्किंग पे ही कंसिडर करना, सिर्फ और सिर्फ बॉडी टू विक मार्किंग पे। विक टू विक कब काम में लेनी है वो जैसे जैसे एग्जांपल आते जाएंगे ना, मैं खुद बताता जाऊंगा कि इसमें आप विक टू विक ले लीजिए, उसका मैं रीजन दूंगा कि क्यों ले रहे हैं। अभी मेरे पास में देने का रीजन सिर्फ यही है कि यहाँ पे लेग आउट कैंडल एक्सप्लोसिव है। आने वाले टाइम पे दस रीजन और होंगे कि ये भी रीजन है, ये भी रीजन है, ये भी रीजन है। ओके, सो काफी ज्यादा चीजें पढ़ ली हमने। अभी क्लास को यहीं की यहीं रोकते हैं। एक बार क्विकली मैं चीजें बता रहा हूं कि क्या हमने पढ़ा है, ध्यान से सुन लें, फास्ट मैं रिपीट कर रहा हूं सब चीजें। यस, होमवर्क मैं ग्रुप पे डिस्कस करने वाला, होमवर्क मैं ग्रुप पे सेंड कर दूंगा।
होमवर्क के रूल सब ध्यान में रखें कि क्या बताया मैंने, उनको स्ट्रिक्टली फॉलो करें। देखिए हमने पढ़ा कल जो स्ट्रेंथ ऑफ द जोन पढ़ा वही पढ़ा। हमें पता है कि अगर बेस कैंडल के बाद में, now listen to me carefully, base candle के बाद में अगर ग्रीन कैंडल बहुत ज्यादा एक्सप्लोजिव है, उतनी ज्यादा हम कह सकते हैं कि इस एरिया के अंदर में बाइंग है। यहाँ पे और भी ज्यादा पेंडिंग ऑर्डर है और यहाँ पे सबसे ज्यादा पेंडिंग ऑर्डर है, बिकॉज यहाँ पे back to back two leg out candle है। यहाँ पे एक ही लेग आउट कैंडल है बट वो बहुत ज्यादा एक्सप्लोजिव है। हम कह सकते हैं कि इस केस में सबसे ज्यादा पेंडिंग ऑर्डर है, फिर इस केस में एंड फिर इस केस में। सेम सप्लाई जोन में इस केस में कम पेंडिंग सेलिंग ऑर्डर है, इसमें ज्यादा, बिकॉज इसमें ये लेग आउट कैंडल बहुत अच्छी है और इसमें तो बैक टू बैक टू है, तो ये और भी अच्छा हो गया। तो ये तो हमने कल वाली जो चीजें थी वो डिस्कस की। आज हमने क्या डिस्कस किया? आज हमने पढ़ा कि बेसिकली डिमांड जोन और सप्लाई जोन के कुछ एक पैटर्न होते हैं। डिमांड जोन के टू पैटर्न है, सप्लाई जोन के टू पैटर्न है। डिमांड जोन का फर्स्ट पैटर्न है वो है leg in base leg out, sorry drop base rally, price down आना, बायर सेलर की फाइट होना और उसके बाद में ये रिजल्ट निकलना कि बायर जो है वो विन विन सिचुएशन में है, प्राइस अप गई है, तो इस एरिया में पेंडिंग ऑर्डर है। सेकंड पैटर्न ये हो सकता है कि प्राइस ऑलरेडी अप जा रही थी, एक बायर सेलर की फाइट हुई और फाइट के बाद में अगेन अप ही जा रही है, मतलब buyer again win win situation में है। सप्लाई जोन के पैटर्न में कुछ इस टाइप से होगा कि प्राइस जो है अप जा रही थी, दैट मींस बाइंग प्रेशर था, कुछ सेलर आए, बायर सेलर की एक फाइट हुई, वो हमें पता लगा इस बेस कैंडल से, और उस फाइट के बाद में रिजल्ट ऐसा निकला कि सेलर विन विन सिचुएशन में है, प्राइस डाउन आई है, तो ये एक सप्लाई जोन का पैटर्न हो गया। प्राइस का अप जाना, बेस बनना और डाउन आना, रैली है, बेस है, ड्रॉप है, तो इसलिए हम इस पैटर्न को रैली बेस ड्रॉप रीड करते हैं। इस पैटर्न में प्राइस ऑलरेडी डाउन आ रही है, दैट मींस ड्रॉप है, एक बेस कैंडल बनी, बायर सेलर की फाइट हुई एंड अगेन सेलर ही विन विन सिचुएशन में है जो कि यहाँ पे भी थे, तो उस वजह से प्राइस कंटिन्यूसली डाउन ही आ रही है। हम कह सकते हैं कि इस एरिया में पेंडिंग सेल ऑर्डर है, तो ये पैटर्न हो गया डीबीडी पैटर्न। तो डिमांड जोन के दो पैटर्न है, सप्लाई जोन के दो पैटर्न है। डिमांड जोन का फर्स्ट पैटर्न और सप्लाई जोन का फर्स्ट पैटर्न, इन्हें हम रिवर्सल पैटर्न बोलते हैं। डिमांड जोन का सेकंड पैटर्न और सप्लाई जोन का सेकंड पैटर्न, इन्हें हम कंटिन्यूस पैटर्न बोलते हैं। हमने साथ ही साथ में ये भी पढ़ा कि रिवर्सल पैटर्न जो है वो ज्यादा पावरफुल होते हैं as compare to the continuous pattern, क्योंकि इन्होंने प्राइस को वापस से रिवर्स कराया। जो प्राइस डाउन जा रही थी, बायर आए, न सिर्फ प्राइस को रोका बल्कि उसे अप साइड में लेके गए। जो प्राइस अप जा रही थी, न सिर्फ प्राइस को अप जाने से रोका बल्कि डाउन लेके आए।
यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस ऑलरेडी अप जा रही थी, बुलिश मोमेंटम कंटिन्यू था, हल्के से सेलर आए, एक फाइट हुई, again up, selling pressure continue है, प्राइस एक बायर सेलर की फाइट हुई एंड अगेन प्राइस डाउन आई। तो मतलब कुछ खास अचीव नहीं किया, जो ऑलरेडी एक मोमेंटम था वो कंटिन्यू है दोनों चीजों के अंदर में। तो इसलिए हमने टेक्निकली समझा कि रिवर्सल पैटर्न है वो मोर पावरफुल होते हैं as compare to the continuous pattern. But continuous को भी हम कंसिडर करेंगे, कब कब कंटिन्यूस को प्रायोरिटी देनी है वो आगे का प्राइस एक्शन आने वाली क्लासेस में आप लोग बेटर तरीके से समझ पाएंगे। हमने इन पैटर्न को लाइक ड्रॉप बेस रैली नाम दिया है, वैसे ही बेस कैंडल के जो लेफ्ट हैंड साइड में जो कैंडल है उसको हम लेगिन कैंडल बोलते हैं और बेस कैंडल के जो राइट हैंड साइड में जो कैंडल है उसको लेग आउट कैंडल बोलते हैं। Remember leg in and leg out दोनों की दोनों ही एक्साइटिंग होनी चाहिए, दोनों की दोनों ही। मल्टीपल लेग आउट हो सकती है, मल्टीपल लेग इन हो सकती है, मल्टीपल बेस कैंडल हो सकती है, वो भी कोई इश्यू नहीं है। जितनी ज्यादा लेग आउट होंगी और जितनी एक्सप्लोजिव लेग आउट होगी वो जोन उतना ही अच्छा होगा, चाहे वो डिमांड जोन हो चाहे सप्लाई जोन हो। Multiple leg out and explosive leg out उतना ही अच्छा जोन होगा, उतना ही ज्यादा उसमें पेंडिंग ऑर्डर होंगे, चाहे डिमांड का हो चाहे सप्लाई का हो। बेस कैंडल के लेफ्ट हैंड साइड वाली लेग इन, बेस कैंडल के राइट हैंड साइड वाली leg out. And demand zone के अंदर में leg out candle always green होगी, जबकि सप्लाई जोन के अंदर में leg out candle always red होगी। लेग इन कैंडल कोई भी कलर की हो सकती है, रेड भी हो सकती है, ग्रीन भी हो सकती है। ये हमने पढ़े पैटर्न। पैटर्न पढ़ने के बाद में हमने कुछ एक प्रैक्टिस की थी। प्रैक्टिस के बाद में हम आए थे demand zone supply zone marking पे। Demand zone supply zone marking की कुछ एक स्टेप्स हैं। स्टेप वन दोनों में कॉमन है, that is mark a horizontal line at current market price. Current market price को कंसीडर करते हुए एक हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क करनी है। सबसे फर्स्ट जो एग्जांपल हमने देखा था इसके अंदर में एयू बैंक देखा था, ये थी करंट मार्केट प्राइस जिसपे हमने एक हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क की। हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क करने के बाद में step number two, look left and down until you find an explosive up move, that is green exciting candle. Yes, यहाँ पे ये मैंने रेफरेंस के लिए लिखा है एक्सप्लोजिव अप मूव, यहाँ पे एक्साइटिंग अप मूव ही देखनी है आपको। ये इसलिए लिखा ताकि आपको ध्यान में रहे कि एक्सप्लोजिव अप मूव है वो ज्यादा पावरफुल होती है। अभी के लिए आप एक ग्रीन एक्साइटिंग कैंडल मिल गई उसी के ऊपर में, यहाँ पे ब्रैकेट में लिखा भी है ग्रीन एक्साइटिंग कैंडल, तो ग्रीन एक्साइटिंग कैंडल है उसी को कंसिडर करें। उसके बाद में हमने इसी के ऊपर में सेकंड पॉइंट पे बात की कि लुक लेफ्ट एंड डाउन गए, एक रेफरेंस लाइन ड्रॉ की थी कि यहां तक तो कुछ नहीं मिला, अगर इसके डाउन साइड में जा रहे हैं तो नेक्स्ट प्राइस सेक्शन यहां से स्टार्ट है। नेक्स्ट प्राइस सेक्शन अगर यहां से स्टार्ट है तो इसको कंसिडर करते हुए हमने देखा कि हमें एक ग्रीन एक्साइटिंग कैंडल मिल रही है। स्टेप नंबर थ्री ये थी कि हमें ऑल थ्री कंपोनेंट आइडेंटिफाई करने थे, that is leg in, base and leg out. हमें यहाँ पे ऑल थ्री कंपोनेंट भी मिल गए, leg in, base and leg out. यहाँ पे टू बेस कैंडल थी। अब हमें मार्किंग करने के लिए डिमांड जोन मार्किंग के लिए टू लाइंस चाहिए, one is proximal line and other one is distal line. Proximal line का फॉर्मूला होता है highest body of all base candle, जो कि यहाँ पे मेंशन भी है। डिस्टल लाइन का फॉर्मूला होता है lowest wick of all base candle.
हाईएस्ट बॉडी जो थी वो यहाँ पे है, ये हो गई इसकी हाईएस्ट बॉडी, क्योंकि सेकंड कैंडल की बॉडी जो है वो हाईएस्ट है। ये हो गई प्रॉक्सिमल लाइन। डिस्टल लाइन का फॉर्मूला है lowest wick of all base candle. Lowest wick first और सेकंड में फर्स्ट कैंडल की है, तो यहाँ पे आ जाएगी डिस्टल लाइन। प्रॉक्सिमल डिस्टल दोनों मार्क किए, हम कह सकते हैं ये एक डिमांड जोन है। डिमांड जोन वैलिड है या नहीं, इसके लिए हम फ्रेश चेक करते हैं, फ्रेशनेस चेक करते हैं। फ्रेशनेस कैसे चेक होगी, हमें ये देखना है कि कभी प्राइस फ्यूचर में after this leg out candle कहीं हमारी प्रॉक्सिमल लाइन को टच तो नहीं कर गई। अगर टच कर गई, ऊपर जा चुकी है, दैट मीन्स वो लेवल फ्रेश नहीं है, और अगर टच नहीं की है दैट मीन्स वो लेवल फ्रेश है। हमें ऑलवेज फ्रेश लेवल ही कंसीडर करना है। टेस्टेड लेवल हो सकता है दोबारा चल जाए, हो सकता है तीसरी बार भी चल जाए, बट उसमें प्रोबेबिलिटी कम होती है और हमें एक ऐसा गेम खेलना है, एक ऐसी Trading करनी है जिसमें प्रोबेबिलिटी ज्यादा से ज्यादा हमारे फेवर में हो, इसलिए हम ऑलवेज फ्रेश लेवल को ही कंसिडर करेंगे। इसी में हमने सेकंड डिमांड जोन भी देखा। सेकंड डिमांड जोन अगेन यही था कि प्राइस के अंदर में हमने एक रेफरेंस लाइन ली कि यहां तक तो कुछ नहीं मिला, इसके नीचे का प्राइस एक्शन देखने के लिए लाइन के साथ साथ में पैरेलली लेफ्ट हैंड साइड में गए और लेफ्ट हैंड साइड में जाने के बाद में आपने देखा कि नेक्स्ट प्राइस एक्शन यहां से स्टार्ट है। Again all three component, leg in, base and leg out, all three component हमें यहाँ पे मिल गए। ग्रीन एक्साइटिंग कैंडल भी मिल गई है। थ्री बेस कैंडल थी तो थ्री बेस कैंडल पे मार्किंग करेंगे। मार्किंग का सेम फॉर्मूला होगा, proximal line and distal line. Proximal line की definition highest body, highest body third candle की है और लोवेस्ट विक फर्स्ट कैंडल का। तो प्रॉक्सिमल डिस्टल दोनों प्लॉट की डिमांड जोन सेकंड वैलिड है या नहीं है, ये है लेग आउट कैंडल। इसके बाद में ये चेक करना है कि प्राइस कहीं यहाँ पे आई तो नहीं। हमने चेक किया राइट हैंड साइड में करंट प्राइस एक्शन तक कभी भी प्राइस ने प्रॉक्सिमल लाइन को टच नहीं किया, दैट मीन्स ये एक वैलिड डिमांड जोन है, हम इसे कंसिडर कर सकते हैं। अगर हम बात करें सप्लाई जोन की, तो सप्लाई जोन का भी रूल कुछ इस टाइप से ही है कि करंट मार्केट प्राइस पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन का मार्क करनी है। स्टेप नंबर टू में कुछ एक चेंजेस हैं, जहां पे लुक लेफ्ट एंड डाउन कर रहे थे, इस बार लुक लेफ्ट एंड अप करेंगे। वहां पे ग्रीन एक्साइटिंग कैंडल देख रहे थे, यहाँ पे रेड एक्साइटिंग कैंडल देखेंगे। लुक लेफ्ट एंड अप गए तो रेड एक्साइटिंग कैंडल भी मिल गई। स्टेप नंबर थ्री कॉमन है, leg in base and leg out. Leg in and base and leg out को कंसिडर करते हुए हमने चेक किया कि ऑल थ्री कंपोनेंट है, लेग इन भी है, बेस भी है, लेग आउट भी है। मार्किंग जो होगी वो सिर्फ और सिर्फ बेस कैंडल पे होगी। मार्किंग का फॉर्मूला ये है, lowest body of all base candle. अब लोवेस्ट बॉडी जो है वो यहाँ पे है, तो यहाँ पे हो गई लोवेस्ट बॉडी। हाईएस्ट विक कहाँ पे है? हाईएस्ट विक यहाँ पे है, ये हो गई डिस्टल लाइन।
तो ये हो गया supply जोन वन। अगर सेकंड supply जोन मार्क करना है तो उसके लिए हम अगेन अप साइड में गए। अप साइड में जाने के बाद में हमने देखा कि हमारे पास में एक अनदर ड्रॉप है। इस ड्रॉप के साथ में हमने देखा कि ऑल थ्री कंपोनेंट भी हैं, leg in, base and leg out. Pattern का नाम है drop base drop pattern. Three base candle है, वन टू थ्री। हमने कर्सर ले जाके चेक किया कि सेकंड कैंडल जो है उसका लो ज्यादा है, तो सेकंड कैंडल के ऊपर में हमारी प्रॉक्सिमल लाइन होगी क्योंकि लोवेस्ट बॉडी देखनी होती है supply जोन में। और थर्ड कैंडल के ऊपर में हमारी हाईएस्ट विक होगी क्योंकि थर्ड कैंडल के ऊपर में ही हमें डिस्टल लाइन मार्क करनी है क्योंकि वहां पे हाईएस्ट विक है। प्रॉक्सिमल डिस्टल लाइन मार्क करने पे ये बन गया सेकंड supply जोन। अगेन इनमें भी चेक करना है कि फ्रेश है या नहीं है। कैसे चेक करेंगे, ये देखना है कि लेग आउट कैंडल के बाद में कभी प्राइस ने हमारे प्रॉक्सिमल लाइन को टच तो नहीं किया। आप देख रहे हैं ना यहां और ना यहां, दोनों एरिया में कभी भी प्राइस ने टच नहीं किया। हमने ये पढ़ा कि अगर प्राइस अगर ये बेस कैंडल की विक यहां तक होती, इसको टच कर चुकी होती, तो ये लेवल टेस्टेड होता, हम इसे कंसिडर नहीं करते। अगर बैक टू बैक आपको टेस्टेड ही टेस्टेड लेवल मिल रहे हैं, कुछ भी फ्रेश नहीं मिल रहा, उस स्टॉक को छोड़ दें। रिमेंबर, Stock Market में कभी भी कोई भी अननेसेसरी अपॉर्चुनिटी खुद क्रिएट नहीं की जाती है। हमें Stock Market खुद अलाउड करेगा, स्टॉक्स खुद अलाउड करेंगे कि उनमें क्या क्या अपॉर्चुनिटी बन रही है। जब तक अपॉर्चुनिटी नहीं बन रही है, नो ट्रेड जोन। कोई भी अननेसेसरी अपॉर्चुनिटी क्रिएट नहीं करनी है अपने आप को प्रूव करने के लिए। चीजें, सब चीजें डाटा पे चलेंगी, अजम्पशन पे, एक्सपेक्टेशन पे नहीं काम करेंगी। थर्ड क्लास है, आज समझ लें, बहुत अच्छा है, होगा यही जो मैं बोल रहा हूं। ओके, तो ये हो गया supply जोन वन, ये हो गया supply जोन टू। इस टाइप से आपको Demand & Supply दोनों के दोनों मार्क करने हैं। नेक्स्ट एग्जांपल हमने डिस्कस किया था। ओके, नेक्स्ट एग्जांपल से पहले एक काम करते हैं, निफ्टी बैंक निफ्टी, काफी पार्टिसिपेंट्स जो हैं वो फिलहाल ऑफलाइन हैं, तो मैं नहीं चाहता निफ्टी बैंक निफ्टी का डिस्कशन वो भी मिस करें। निफ्टी बैंक निफ्टी जो है अभी एक बार फिर से डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि कल भी डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले निफ्टी बैंक की बात करते हैं। कहां से चल रही है ये? इस एरिया से। ये डिमांड जोन था और दिखने में कितना अच्छा लग रहा है। यहां से ही तो चलिए, यहाँ पे बाई का लेवल भी दिया था इसमें निफ्टी बैंक में। और इससे पहले जब ये ड्रॉप आई थी बैंक निफ्टी के अंदर में, यहां से लेके यहां तक 32,800 से लेके यहां तक 29,683, दैट मींस मोर देन 3000 पॉइंट, तब कहां से चली थी? इस वाले डिमांड जोन से, ड्रॉप बेस रैली से, तब भी तो इसी एरिया से चली है। अब ये डिमांड जोन बन गया, इस एरिया से चली है। उससे पहले, उससे पहले ये था supply जोन जो आज हमने मार्किंग सीखी है, यहीं से डाउन आई है। ये था दूसरा supply जोन, यहीं से डाउन आई है, मतलब सबकी सब चीजें काम कर रही हैं। एक बार देखिए विक से भी डाउन आ गई और फिर दोबारा से प्रॉपरली टच की, दोबारा से भी डाउन आ गई, सब चीजें उसी मैनर में काम कर रही हैं। ये एक नया सप्लाई जोन बना कुछ, इसको भी टच करके प्राइस डाउन आ गई। अभी प्राइस फाइनली अप जा रही है और अभी प्राइस यहाँ पे ही क्यों रुक गई इतना गैप डाउन होने के बाद में? बिकॉज ये एक डिमांड जोन है। इन दोनों बेस कैंडल को कंसिडर करते हुए यहाँ से रिएक्ट कर रही है प्राइस वापस से। इसी के साथ में आईसीआईसीआई बैंक, ये एक बहुत अच्छा डिमांड जोन है, बिल्कुल बैंक निफ्टी की कॉपी है, बैंक निफ्टी की कॉपी है। इस डिमांड जोन में आईसीआईसीआई बैंक है, तब मैंने बोला था कि आईसीआईसीआई बैंक, इंडसइंड बैंक और एचडीएफसी बैंक ये निफ्टी बैंक निफ्टी को अप लेके जाएंगे। चाहे कितनी भी नेगेटिव न्यूज क्यों, ऐसी नेगेटिव न्यूज में जो बाई कर लेता है सबसे ज्यादा पैसे उसी के बनते हैं। प्राइस डिमांड जोन में आई, यहां से अप चली गई है। अगेन दोबारा आती है, दोबारा भी चल जाती है बहुत बार, ऐसा जरूर नहीं कि एक बार चल गई तो दोबारा नहीं चलेगी प्राइस। ये एक सप्लाई जोन है, देखिए कितना अच्छा सप्लाई जोन दिख रहा है, यहां से तो प्राइस डाउन आई है आईसीआईसीआई बैंक के अंदर में। कितने भी स्टॉक्स खोल के देख लीजिए, जो थ्योरी बता रहा हूं वही काम करेगी, चाहे कोई भी स्टॉक्स हो, निफ्टी हो, बैंक निफ्टी हो, कुछ भी हो भले। ये रहा निफ्टी, निफ्टी के अंदर में ये वाला लेवल है 75 मिनट के ऊपर में, यहाँ पे बहुत अच्छा जोन था। ये आपको जोन कब समझ में आएगा, 75 मिनट वाला जोन, जब हम Candlestick ब्रेकडाउन पे आएंगे नेक्स्ट वन या टू क्लासेस के अंदर में, तो आपको समझ में आएगा कि वाकई में यहाँ पे बहुत पावरफुल एरिया था। बहुत सारे ग्रुप्स पे मैंने बोला था 75 मिनट के डिमांड जोन पे बाई कर लेना। Trading in the zone 2.0 के भी वीडियो में, सेकंड वीडियो में, आई थिंक फर्स्ट या सेकंड वीडियो में मैंने बोला था कि जब भी प्राइस 75 मिनट के एरिया में आएगी तो यहाँ से भी रिएक्ट करेगी, और ट्रस्ट में यहाँ पे कोई भी बाई करने में इंटरेस्टेड नहीं थे। और यही हुआ कि प्राइस यहाँ पे आए और यहाँ से चलने लग गई 14,150 से। तो चीजें वैसे ही काम करेंगे, निफ्टी हो या बैंक निफ्टी। ये कितना अच्छा लेवल है, कोई भी कमी नहीं है इस लेवल में। यहां से प्राइस डाउन आ गई। तो हर एक स्टॉक्स में निफ्टी, बैंक निफ्टी सब के अंदर में सेम प्रिंसिपल इंप्लीमेंट होंगे। और चाहे इसी में नहीं, आप चाहे कमोडिटी में यूज करें, चाहे फॉरेक्स मार्केट में यूज करें, या Demand Supply प्रिंसिपल यूनिवर्सल है, हर जगह काम करता है। बस हाँ, इनकी कितनी बारीकियों को हम पढ़ते हैं, कितनी बारीकियों को कितनी गहराई में हम पढ़ते हैं, उतनी ही हमारी बेटर रिसर्च होगी। Demand Supply बहुत सारे लोग जानते हैं, बट इनकी जो बारीकियां, एक एक कैंडल की बारीकियां, ये जिसने जितने अच्छे तरीके से पढ़ ली ना, वही एक सबसे बेस्ट ट्रेडर है, सबसे बेस्ट ट्रेडर।
Okay, anyways it's times to leave guys. बाकी हम कल डिस्कस करते हैं। अभी ग्रुप पे मैं होमवर्क सेंड कर रहा हूँ, क्लास खत्म होते के साथ ही चैट को इनेबल कर रहा हूँ, होमवर्क मेंटर को सेंड करना है, मेंटर के भी नंबर सेंड कर रहा हूँ। मिलते हैं कल, तब तक के लिए शुभ रात्रि, see you tomorrow, good night, take care and bye.
आप लोगों ने थर्ड सेशन देखा है, इसके अकॉर्डिंग आपको प्रैक्टिस करनी है, Demand Supply को आइडेंटिफाई करना है chart पर। जिस होमवर्क की क्लास में बात करी गई थी वो एक लाइव सेशन के लिए होता है जिनके लिए मेंटोर्स प्रोवाइड किए गए हैं। यदि आप लोग खुद से प्रैक्टिस करना चाहते हैं, आप लोगों के लिए मैं कोई ऐसा होमवर्क नहीं दूंगा कि इस chart में, इस स्टॉक में ये आइडेंटिफाई करें। आपको खुद से ही chart सेलेक्ट करने हैं, लाइक बिग ट्रेड इसमें से कुछ स्टॉक ले लिए, निफ्टी 50 के कुछ स्टॉक्स ले लिए, निफ्टी 200 के कुछ स्टॉक्स ले लिए, उन पर प्रैक्टिस कीजिए, उनमें Demand Supply आइडेंटिफाई कीजिए। यदि आपको लगता है कि आपको होमवर्क करते टाइम या प्रैक्टिस करते टाइम किसी करेक्शन की ज़रूरत है तो आप सोशल मीडिया पर मैसेज कर सकते हैं उस chart के साथ, वहाँ पर टीम आपकी हेल्प कर देगी। बेसिकली सोशल मीडिया पर ये फैसिलिटी अवेलेबल नहीं होती है, बट क्योंकि हम लोगों ने ये आपको फैसिलिटी प्रोवाइड की है Trading in the zone Elementary की वीडियोस देखने की, सो हम लोग चाहते हैं कि हम आपको और भी सपोर्ट कर पाएँ, तो वहाँ पर जस्ट मैसेज कीजिएगा, जल्दी ही टीम आपको रिप्लाई कर ही देगी। हो सकता है रश ज़्यादा हो तो टाइम भी लग सकता है, बट वहाँ पे सिर्फ आपके लेवल्स को करेक्ट किया जाएगा या ये बताया जाएगा कि ये सही है या ये गलत है। आपके साथ कोई भी टिप या कॉल शेयर नहीं की जाएगी। सो इस बात को ध्यान में रखिएगा कि आपको प्रैक्टिस से रिलेटेड ही वहाँ पर शेयर करना है। So thank you for watching guys. Wait कीजिए नेक्स्ट वीडियो का, और तब तक के लिए इस वीडियो पर अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। एंड GTF से कनेक्टेड रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। डिस्क्रिप्शन में हमारे social media platforms Telegram, Facebook, Insta और बाकी सभी हैंडलिंग की लिंक दी हुई है, उन्हें सब्सक्राइब करें, उन्हें ज्वाइन करें। Thank you guys.